नमस्कार, मैं डॉक्टर अमित कुमार शुक्ल आप सबका target_with_alok में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आप लोगों के लिए एक बहुत ही सुनहरा अवसर आ रहा है, काफ़ी सुनहरा अवसर, क्योंकि BEO की परीक्षा बहुत जल्द होने की संभावना है और ये संभावनाएँ व्यक्त की जा रही हैं कि बहुत अच्छी सीटें इस बार BEO में आ रही है फिर से, और इससे बेहतर आपके पास खंड शिक्षा अधिकारी बनने का शायद अवसर ना आए, इसलिए इस अवसर को भुनाइए और अपने अपने भविष्य को सुनिश्चित करिए खंड शिक्षा अधिकारी के रूप में। दोस्तों, मैं डॉक्टर अमित कुमार शुक्ल BEO के इस बैच में मैं आपको इतिहास विषय पढ़ाऊंगा और इतिहास की कितनी महत्वपूर्ण भूमिका है। पिछले जो भी परीक्षाएं हुई हैं BEO की दो, इसमें जस्ट जो पीछे पिछले साल जो परीक्षा हुई, दो साल पहले की जो परीक्षा, उसमें आप देखेंगे तो इतिहास की एक बहुत ही महती भूमिका है। इतनी महती भूमिका कि जिन लोगों ने इतिहास को गंभीरता से नहीं लिया, फिर उन्हें कहते हैं ना कि एक ही साधे सब सधे, सब साधे सब होई। जिन लोगों ने किसी भी एक विषय की उपेक्षा की और हर विषय को साधने की कोशिश नहीं की, वो बाहर हो गए। इसलिए इतिहास के महत्व को लेकर के और इतिहास से जुड़ी बहुत सी बातों को लेकर के जो आपके खंड शिक्षा अधिकारी के, के परीक्षा में महती, महती रूप से एक निर्णायक भूमिका निभाता है, मैं आपके सामने आया हूं और एक-एक पक्ष की चर्चा करेंगे ताकि आप इसके महत्व से रूबरू हो जाइए। तो हम जब BEO की चर्चा कर रहे हैं दोस्तों और उसमें भी इतिहास विषय की चर्चा कर रहे हैं, तो एट द सेम टाइम हमें जानना चाहिए कि इसकी प्रारंभिक परीक्षा की भी चर्चा होगी, इससे जुड़े हुए मेंस परीक्षा की भी चर्चा होगी और साथ ही साथ हम इसके इंपॉर्टेंस पर भी चर्चा करेंगे, मार्क्स पर चर्चा करेंगे और ट्रेंड एनालिसिस पर चर्चा करेंगे, क्योंकि विदाउट हैविंग ट्रेंड एनालिसिस आप कभी भी किसी परीक्षा में हाई स्कोर नहीं कर पाते। एक चीज हमेशा ध्यान दीजिएगा, औसत दर्जे तक पहुंचना एक सामान्य बात होती है। थोड़ा सा परिश्रम किया, गधों की तरह परिश्रम करके भी लोग औसत दर्जों को प्राप्त कर लेते हैं, लेकिन घोड़ा कौन बनता है? वो घोड़ा जो जीतता है, जो ट्रेंड एनालिसिस करता है। और ट्रेंड एनालिसिस इतना महत्वपूर्ण है जिससे आप न केवल परीक्षा को पास कर सकते हैं बल्कि आप मेरिट में आ सकते हैं, रैंक होल्डर बन सकते हैं। तो जब इस परीक्षा के लिए आपने कमर कसी लिया है तो फिर देर किस बात की? ऐसा रेस में आगे जाइए ताकि आपकी मेरिट में नाम हो और आप शुरुआती लोगों की सूची में अपना स्थान सुनिश्चित कर सकें। दोस्तों, BEO की परीक्षा में, BEO की परीक्षा में इतिहास विषय में पिछले बार कितना क्वेश्चन पूछा, प्रारंभिक परीक्षा में कितने क्वेश्चन रहे, मुख्य परीक्षा में कितने क्वेश्चन रहे, मुख्य परीक्षा को आप देखेंगे तो किस खंड से क्या-क्या पूछा और संभावित क्या-क्या पूछने की हो सकती है, संभावनाएं क्या हो सकती हैं, उसकी तलाश भी आज हम करेंगे। तो सबसे पहले इस विषय के इंपॉर्टेंस पर हम चर्चा करेंगे, महत्व पर, सबसे महत्वपूर्ण। इतिहास विषय के महत्व को आप यूं समझ सकते हैं कि मोटा-मोटा सिर्फ बीओ के बीओ BEO में आप देखेंगे जितने भी सिलेबस हैं उसके सभी सिलेबस को अगर आप ध्यान से देखें तो क्या पाएंगे कि केवल प्री की परीक्षा में, सिर्फ प्री की परीक्षा में हमेशा 16 से 17 क्वेश्चन आपको पूछता नजर आएगा। आप सोच लीजिए कितना महत्व इसका है। 16 से 17 क्वेश्चन आपको प्री में पूछते हुए नजर आएगा और एक एक क्वेश्चन की जहां पर इतनी जरूरत है, इतनी मारामारी है, वहां से एक, एक अच्छा छात्र जिसको इतिहास में कमांड हो, आप विश्वास करें वो 15 और 15 प्लस भी ला सकता है। ये कोई आश्चर्य की बात नहीं होती। ये बहुत ही एक निरंतर और सही दिशा में किए गए प्रयास से हासिल किया जा सकता है। क्या क्या आप 16 या 17 प्रश्न अगर बीओ में पूछ रहा है एक सामान्य औसत, तो आप 15 क्वेश्चन या उससे ज्यादा भी कर सकते हैं। औसत छात्र जो बिल्कुल औसत छात्र होते हैं वो भी 16 या 17 प्रश्नों में से 10 क्वेश्चन कर जाते हैं। ध्यान दीजिएगा, 10 क्वेश्चन करते हैं, लेकिन 10 क्वेश्चन करने से आप न तो टॉपर्स की सूची में आएंगे और आप क्वालिफाई भी कर जाएं इसकी संभावनाएं कम है। इसलिए आपको किसी भी सूरत में 12 से 14 क्वेश्चन तो करना ही करना है, इसके प्लस हमेशा ध्यान दीजिएगा। और मैं आपको भरोसे के साथ ये बात कह सकता हूं कि जब हम आपके साथ चलेंगे ना तो आप चलेंगे नहीं, आप दौड़ेंगे। और कहते हैं कि दौड़ेंगे भी नहीं, आप जीतेंगे, लंबी रेस जीतेंगे। ध्यान दीजिएगा। तो ये जो 12 से 14 क्वेश्चन ही नहीं, आप 15 और 15 प्लस भी करने की स्थिति में आ जाएंगे। तो इसका महत्व आप देख सकते हैं कि प्री लेवल पर इसका जो इंपॉर्टेंस है वो इतना है, इतने अंकों का प्रश्न यहां से आता है। और साथ ही साथ एक बहुत बड़ी बात क्या है, परीक्षा को समझना और उस प्रणाली को क्रैक करना, उस सिस्टम को क्रैक करना बिना हिस्ट्री के समझ के हो ही नहीं सकता, क्योंकि जीवन की बुनियादी जितने भी पक्ष हैं, चाहे वो सामाजिक पक्ष हो, चाहे वो आर्थिक पक्ष हो, चाहे वो राजनीतिक पक्ष हो, चाहे वो सांस्कृतिक पक्ष हो, समझिएगा, हर पक्ष, धार्मिक पक्ष भी, हर पक्ष कहीं ना कहीं इतिहास से निरूपित होता है, इतिहास से निकल कर आता है और वर्तमान परिदृश्य में उसको हम देखते हैं। तो इसका मुख्य परीक्षा में जब हम रोल देखेंगे प्रारंभिक परीक्षा के बाद, तो आपको एक चीज बिल्कुल स्पष्ट हो जाना चाहिए कि मुख्य परीक्षा में जो इसका रोल है वो बहुत बड़ा रोल है।
आप जस्ट पिछली परीक्षा की आप कल्पना करिए, पिछली परीक्षा की, पिछली परीक्षा में क्या हुआ, 20% क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा, अभी मैं आगे क्वेश्चंस लेकर आऊँगा आपके पास। टोटल आउट ऑफ 100 20%, 20% क्वेश्चंस हिस्ट्री से आए। सेक्शन 1 में 2 क्वेश्चन, सेक्शन बी में यानी कि सेक्शन ए में भी 2 क्वेश्चन, सेक्शन बी में 2 क्वेश्चन और सेक्शन सी में 4 क्वेश्चन, यानी कुल 8 प्रश्न केवल इतिहास से पूछा, 20% अंक का। और ध्यान दीजिए, जिसने मुख्य परीक्षा का प्रैक्टिस ठीक से किया हमारे क्लास के साथ, जो मुख्य परीक्षा का ठीक प्रैक्टिस कर सकेगा, जो क्लास में आपको कराया जाएगा ग्रेजुएशन बिल्कुल ग्रेजुअली, ईमानदारी से मैं आपको बता दूँ कि वह अधिकतम अंक मुख्य परीक्षा में प्राप्त करेगा। और कुछ भी मुख्य परीक्षा में लिख देने से अंक नहीं मिलता, ये ध्यान दीजिएगा। चाहे 25 शब्दों में लिखना हो, चाहे 60 शब्द, 50-60 शब्दों में लिखना हो या सवा सौ शब्दों में, मुख्य बात क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि केवल लिख देने से नंबर नहीं मिलता, हम आपको प्रैक्टिस कराएँगे। एंशिएंट, मेडिवल, मॉडर्न के संभावित प्रश्नों की प्रैक्टिस कराएँगे कि, और आपको ट्रेंड एनालिसिस बताएँगे और आपको यह भी बताएँगे साथ में कि क्या लिखने से नंबर मिलता है। कोई भी एग्जाम्पल हम लेकर के आपके सामने रखेंगे और बताएँगे कि इस प्रश्न में बच्चे क्या लिखते हैं और क्या लिखना चाहिए। एक अंतर होता है दोस्त, क्या लिखते हो और क्या लिखना चाहिए। जिस दिन इस भेद को मिटा लोगे, याद रखिए उस दिन सिलेक्शन हो जाएगा। क्योंकि कुछ भी लिख देने से आप एग्जामिनेशंस के बाहर एग्जामिनेशन देकर आने वाले बच्चों से क्या अक्सर सुनते होंगे, पेपर तो बड़ा मस्त हुआ है, बाद में रिजल्ट नहीं आया, उन्हें लिखा तो सब था, लेकिन क्या लिखा था दोस्त, उस क्या लिखने में और लिख के आ गया, इन दोनों में बहुत अंतर होता है। इस अंतर को अगर एक बार आपने मिटा लिया तो सिलेक्शन कतई दूर नहीं है, ये ध्यान दीजिएगा दोस्तों। इसका इंपॉर्टेंस आप इसके प्री और मेंस में पूछे गए प्रश्नों के आधार पर देख सकते हैं कि कितना महत्वपूर्ण इसका योगदान है आपके खंड शिक्षा अधिकारी बनने में। साथ ही साथ जहाँ तक मार्क्स की बात है, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, आप इस प्रश्नों की संख्या को देखकर इसके मार्क्स का निर्धारण कर सकते हैं। आप जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम कहें कि 16-17 क्वेश्चन तो केवल हिस्ट्री से पूछता है, आप सोचिए प्रारंभिक परीक्षा में, तो इसका वेटेज उसी आधार पे आप तय कर सकते हैं। जब मुख्य परीक्षा की बात करते हैं और खंड, अभी मैं आपको पिछले परीक्षा का क्वेश्चन लेकर भी इतिहास को आया हूँ जिसकी भी चर्चा करेंगे हम। जब आप हम मेंस की बात करते हैं तो जो सेक्शन ए है, खंड क, उसमें दो क्वेश्चन पूछता है और दोनों 10-10 नंबर के होते हैं, यानी 20 नंबर तो यहीं से हो गए।
सेक्शन बी जहाँ से दो क्वेश्चन पूछता है और दोनों छह छह नंबर के होते हैं, बारह नंबर तो यहीं से हो गए, आप सोचिए। और सेक्शन डी जहाँ दो दो नंबर के क्वेश्चन है और चार क्वेश्चन वहाँ से पूछता है, आठ नंबर वहाँ से हो गया। यानी इस तरह देखेंगे तो आउट ऑफ़ 200 20 परसेंट, यानी कि क्या कैसे सेक्शन ए से, सेक्शन ए से 20 नंबर, सेक्शन बी से आपने देखा वहाँ से दो क्वेश्चन होते हैं, बारह नंबर के वहाँ से क्वेश्चन हो गए, और आठ नंबर के क्वेश्चन कहाँ से हो गए, सेक्शन सी से हो गए, जहाँ दो दो नंबर के चार क्वेश्चन होते हैं। तो इस तरह अगर आप टोटल नंबर देखेंगे इसका तो 12 8 20 20 40, यानी टोटल हो गए 40। 40 आउट ऑफ़ 200, अगर आप 40 को देखेंगे आउट ऑफ़ 200 तो कितना हुआ, 20 परसेंट। इसलिए दोस्त 20 परसेंट नंबर तो आपके लाइफ का वारा न्यारा कर सकता है इस परीक्षा का। इसलिए इतिहास की बहुत बड़ी भूमिका है और इस भूमिका से आप अपने आप को कभी भी पीछे मत होने दीजिएगा, क्योंकि यह भूमिका आपको सफलता दिला सकता है। आगे ध्यान देते हैं। इसी क्रम में बेटा आप देखेंगे ना, एक बहुत प्राचीन कहावत है, मैं उस कहावत को आपके सामने पहले रख देना चाहता हूँ और बहुत ही महती यह कहावत है कि कोई भी जंजीर अपने कमजोर कड़ी से अधिक मजबूत नहीं होती। ध्यान समझिएगा, कोई भी जंजीर अपने कमजोर कड़ी से अधिक मजबूत नहीं होती। इसको आप दो बार पहले पढ़ के समझिए, आपका जीवन बदल देगा, आपके सोचने का तरीका बदल देगा, आपका नजरिया बदल देगा। किसी किसी भी विषय के प्रति जो आप दृष्टिकोण रखते हैं और अपने प्रति जो दृष्टिकोण रखते हैं, अपने जीवन के प्रति, अपनी तैयारी के प्रति जो दृष्टिकोण रखते हैं, आप निसंदेह इसको समझने के बाद उसमें परिवर्तन लाना चाहेंगे। दोस्तों, प्रश्न सिर्फ यह है और ये प्रश्न के साथ साथ एक जो कोटेशन है, यह प्रश्न भी है जीवन का, इसे जीवन का एक महती प्रश्न समझिए और यही उत्तर भी है। अपने आप में यह प्रश्न है और अपने आप में उत्तर है, यानी संपूर्ण स्टेटमेंट है ये। कोई भी जंजीर अपने कमजोर से अधिक मजबूत नहीं होता। ध्यान दीजिएगा, जब हम कहते हैं किसी जंजीर की बात कहते हैं, सपोज करिए ये एक जंजीर है जिसमें ढेर सारे छल्ले लगे हुए हैं, ये एक जंजीर हो सकता है। अगर ये जंजीर, कॉन्सेप्ट देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ये जंजीर कितना मजबूत है, प्रश्न आपसे कोई पूछे कि आखिरकार ये जंजीर की मजबूती क्या है, कितना मजबूत है, तो आप क्या कहेंगे? आप नहीं बता पाएँगे। लेकिन उसकी मजबूती कैसे तय होगी? इन, इसकी जितनी कड़ियाँ हैं, इस जंजीर की जितनी कड़ियाँ हैं, उन कड़ियों में से सबसे कमजोर कड़ी जो होगा, माना कि सबसे कमजोर कड़ी यही है, तो ये जंजीर इस कमजोर कड़ी से अधिक मजबूत नहीं है। ये जंजीर जिसकी जिसकी कमजोर कड़ी इज इक्वल टू माना एक्स है, तो ये पूरी जंजीर एक्स से अधिक मजबूत नहीं हो सकती। ऐसे कैसे भी? क्योंकि जब जंजीर पर खिंचाव पड़ेगा तो सबसे पहले कौन सा टूटेगा? यहीं से टूटेगा। आपके जीवन में भी, आपकी तैयारी में भी इस बात का बहुत महत्व है। किसी भी विषय को जब न, आप नजरअंदाज करते हैं, अपने पाठ्यक्रम में जब आप कुछ चीजों को छोड़ देते हैं और फिर तैयारी करते हैं, कई बार ऐसा होता है कि आपके पाठ्यक्रम में, आपके BEO के सिलेबस में, मैं दो स्तर पे बात कर रहा हूं, एक स्तर पे BEO का जो पूरा सिलेबस है, आप जब उसमें से कुछ छोड़ देंगे और बाकी पर काम करेंगे, तब भी आपका वो जितना चीज छूटा आपकी कमजोर कड़ी बनती है। और फिर उस पाठ्यक्रम BEO के पाठ्यक्रम में से किसी एक सब्जेक्ट को लाइए, माना कि इतिहास, तो अब उस हिस्ट्री के सिलेबस में से भी जब आप कुछ छोड़ देंगे तो भी आपकी कमजोर कड़ी बन जाएगी। इसलिए दोस्तों, अपनी कमजोर कड़ियों को पहचानिए और कभी भी ऐसा निर्णय मत लीजिएगा जिससे आप जब अपने परीक्षा हॉल में बैठें तो मन में ये मन में आपके ये भय सताता रहे कि ये सब्जेक्ट या ये टॉपिक या ये एरिया मेरा कमजोर है या पढ़ा नहीं गया है। आपको target with alok की टीम BEO के किसी भी सेक्शन में कमजोर नहीं रहने देगी। हमारी टीम आपको हर विषय और जो पाठ्यक्रम है उसके अकॉर्डिंग नियत समय में पूरी की पूरी सुनिश्चित व्यवस्था देगी, ताकि हर शिक्षक अपने उत्तरदायित्व के साथ आपको आपकी सफलता में योगदान दे सके। दो बातें बिल्कुल स्पष्ट रूप से आपसे कहना चाहता हूं। पहला कि आप अपने कमजोर कड़ी को पहचानिए। अगर आपने अपनी कमजोर कड़ी को पहचान लिया तो सफलता का पहला सोपान, पहली सीढ़ी आप चढ़ गए। और दूसरी चीज, कमजोर कड़ी तो रहने नहीं देना और हर विषय को इस तरह से पढ़िए कि एक ही साधे सब सधे सब साधे सब होए। इस तरह से पढ़िए ताकि आपका पूरा पाठ्यक्रम कवर हो और आप अपने लक्ष्य की तरफ बिना किसी हेजिटेशन के, बिना किसी रुकावट के पहुंच सकें। आप आगे इस चीज को देखिएगा, मैं और बेहतर ढंग से एक्सप्लेन करने की कोशिश किया हूं पाठ्यक्रम के लेकर के। जहां तक आपका पाठ्यक्रम का सवाल है, भारतीय इतिहास और राष्ट्रीय आंदोलन, पाठ्यक्रम में क्या कहता है? पाठ्यक्रम सिर्फ इतनी बात कहता है, भारतीय इतिहास और राष्ट्रीय आंदोलन। अब जरा सोचिए, ये दो छोटे छोटे टर्म्स, भारतीय इतिहास, Indian history and national movement, अब इसके अंदर कितना विस्तार है, कितनी गहराई है।
और उस गहराई को जब हम नहीं पढ़ेंगे, उस गहराई को नहीं समझेंगे, उसमें से कोई भी टॉपिक छोड़ देंगे, तो फिर आप मुझे बताइए कि कैसे सिलेक्शन होगा। एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूं, ये मान लीजिए भारतीय इतिहास लिख दिया, लेकिन भारतीय इतिहास में क्या कला और संस्कृति का पक्ष नहीं है? वो भी है। तो आपसे पूछ सकता है कला और संस्कृति से संबंधित कोई क्वेश्चन, क्या भारतीय इतिहास में धर्म से जुड़े मामले नहीं है क्या? धर्म से जुड़े मुद्दे नहीं है क्या? आपसे पूछ सकता है वहां से कोई भी क्वेश्चन। ये समझिए, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा ट्रेंड एनालिसिस है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर कोई छात्र केवल भारतीय इतिहास के नाम पर राजा महाराजाओं के उत्थान पतन की कहानी पढ़कर चला गया, वह उसने राजनीतिक इतिहास पढ़ा और उसने कला संस्कृति को अवॉइड कर दिया, तो आप देखिए ध्यान से, पिछले ही एग्जाम में कला और संस्कृति से भी आपको प्रश्न आ गया, मथुरा कला। अगर अगर आप केवल राजनीतिक पक्ष को ही इतिहास समझते हैं, राजा महाराजाओं के उत्थान पतन को इतिहास समझते हैं, तो यह इतिहास नहीं है। वास्तविक इतिहास वही है जिसमें हम अपने आप को उस सभी क्षेत्रों से जोड़कर देखें, वो सभी काम करें जिससे हमें सुनिश्चित हो जाए कि इतिहास का सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक और कलात्मक पक्ष हमने पढ़ लिया है। तो केवल भारतीय इतिहास लिख देने से काम नहीं बनेगा। काम तब बनेगा जब हम भारतीय इतिहास को समझें, इसमें क्या पूछा जाएगा। अगर केवल राजाओं महाराजाओं के उत्थान और पतन तक अपने आप को हम सीमित कर लिए तो इतिहास की ट्रेंड एनालिसिस आप कभी नहीं कर सकते। इसी तरीके से दोस्त, राष्ट्रीय आंदोलन हमेशा से भारतीय भारतीय इतिहास के अंतर्गत सर्वाधिक विशिष्ट खंड के रूप में हम राष्ट्रीय आंदोलन को देख सकते हैं। सबसे अधिक प्रश्न भी यहीं से पूछता है, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा। अगर औसत देखें पूरे इतिहास में, यानी अगर आप प्राचीन काल देखें, मध्यकाल देखें, आधुनिक काल देखें, तो इसमें सबसे अधिक औसत जो है ना वो राष्ट्रीय आंदोलन से आता है। राष्ट्रीय आंदोलन की अपनी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है, आप यूं कह सकते हैं कि निर्णायक भूमिका है। कुछ आ, प्र, कुछ ऐसे ट्रेंड होते हैं, कई वर्षों के ऐसे ट्रेंड हो सकते हैं जब आपको आधे क्वेश्चन हो सकता है कि राष्ट्रीय आंदोलन से ही पूछ ले। कभी ऐसा भी हो सकता है कि राष्ट्रीय आंदोलन से कुछ कम करके भारतीय इतिहास के औसत को बढ़ा दे। इसलिए किसी को भी कमतर कहना ठीक नहीं है, लेकिन राष्ट्रीय आंदोलन को अधिक महत्वपूर्ण कहना ज्यादा उपयोगी है। इज इट राइट? तो राष्ट्रीय आंदोलन की समझ हर किसी को होनी ही चाहिए, क्योंकि इसका सीधा संबंध आधुनिक भारत के स्वतंत्रता संघर्ष से है, हमारे भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष से है और हमारे उन नायकों से है, उस उन आंदोलनों से है जो आज हमें एक स्वतंत्र राष्ट्र बनने की तरफ ले गया, जो 15 अगस्त 1947 को हमारा सपना पूरा हुआ। तो ये राष्ट्रीय आंदोलन हमारे सिलेबस का एक अभिन्न अंग है और काफी महत्वपूर्ण है। आइए दोस्तों, हम आगे आपको देखें कि अगर हम केवल भारतीय इतिहास को देखें तो उसके भी तीन पक्ष हैं, प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक। प्राचीन इतिहास के अंतर्गत हमें क्या पढ़ना चाहिए, मैं आपको यहां पर एक सिलसिलेवार कुछ बातें बताना चाहूंगा कि प्राचीन इतिहास के अंतर्गत एक छात्र को क्या पढ़ना चाहिए। कॉन्सेप्ट पकड़िए, जैसे एग्जाम्पल पहला पॉइंट, प्राचीन इतिहास के अंतर्गत हमें सबसे पहले इतिहास का काल विभाजन पढ़ना चाहिए। क्या पढ़ना चाहिए? इतिहास का काल विभाजन, इतिहास का काल विभाजन। अब यहां से हमारा शुरुआत यहीं से होना चाहिए, क्योंकि एक छात्र को जब तक इतिहास का काल विभाजन पता ना हो तब तक इतिहास को कड़ियों को कैसे जोड़ेगा। हमेशा ध्यान दीजिएगा, एक एग्जाम्पल देता हूं, बड़ा भाई छोटे भाई का रिस्पेक्ट करे या हम छोटों को जो छोटे हैं अपने बड़ों का आदर करें। अब ये बड़ा छोटा अर्थात जो पहले है और जो बाद में है, इसका निर्धारण कैसे होता है? काल विभाजन से। ये जब एक ही समाज में रहकर भी हम बड़े और छोटा कहते हैं ना, उम्र के आधार पर बड़ा और छोटा, एक समाज में एक ही समय में रहकर जब ये बात करते हैं, तो इतिहास के लंबी यात्रा के दौरान जब तक एक छात्र काल विभाजन नहीं समझेगा तब तक वो कैसे जोड़ पाएगा कड़ियों को कि किसके बाद क्या हुआ और हुआ तो क्यों हुआ। इसलिए दोस्तों, इतिहास का काल विभाजन से हमारी यात्रा का शुरुआत, हमारी यात्रा की शुरुआत होती है। इसके बाद प्रागैतिहासिक काल और प्रागैतिहासिक काल के मानव जीवन की गतिविधियां, आद्य ऐतिहासिक काल जिसे, जिसके अंतर्गत सिंधु घाटी सभ्यता जैसी सभ्यताओं को रखा जाता है, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा। तो आद्य ऐतिहासिक काल का अध्ययन, उस समय के मानव जीवन के विविध गतिविधियों का अध्ययन, इसके बाद तब आता है इतिहास का समय, और जिसकी शुरुआत मुख्यतः छठी सदी ईसा पूर्व से होती है। तो आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत हम हड़प्पा सभ्यता और वैदिक सभ्यता को रख लेते हैं, और 600 ईसा पूर्व जब गौतम बुद्ध का समय है, महावीर स्वामी का समय है, तब से इतिहास का समय निर्धारित होता है। और इसका आधार क्या है आप सब जानते हैं, लेखन कला।
और उस लेखन कला के आधार पर साहित्यिक स्रोत की प्राप्ति और साहित्यिक स्रोत के आधार पर इतिहास का निर्धारण, क्योंकि प्रागैतिहासिक काल में हमारे मानव लेखन कला से परिचित नहीं थे। आद्य ऐतिहासिक काल में लेखन कला तो दिखती है, खासकर सिंधु घाटी सभ्यता में, लेकिन उसे अप, वो अपठनीय बनी हुई है आज तक। तो हमारे पास वह एक चित्र के अलावा कुछ नहीं है। जब तक हम उसे पढ़े नहीं तब तक वो रेखा चित्र है। सपोज करिए अगर आप इसे मध्यकालीन पढ़ सकते हैं तब इसका भाव आप ग्रहण कर पाएंगे, लेकिन अगर किसी ऐसी भाषा में लिखा हो जो आप पढ़ ही ना पाए और जिसका कोई अर्थ ही आप न निकाल पाए, तो फिर आपके लिए केवल क्या है, आड़ी टेढ़ी रेखाएं तो हैं। इसलिए प्रागैतिहासिक काल के बाद जब आद्य ऐतिहासिक काल की बात होती है तो उस समय इतिहासकार मानते तो हैं कि लिपि है, लेकिन वो लिपि अपठनीय बनी हुई है, इसलिए हम उसे साहित्यिक स्रोत के अंतर्गत नहीं रखते। लेकिन ऐतिहासिक काल वो कालखंड है जहां से मानव इतिहास का साहित्यिक स्रोत मुख्यतः उपलब्ध है। दोस्तों, इसी कड़ी में हमें यह भी समझ लेना चाहिए कि जब हम इतिहास का काल विभाजन कर लें, प्रागैतिहासिक, आद्य ऐतिहासिक और ऐतिहासिक काल का जब अध्ययन करेंगे, तब यहीं से शाखाएं बढ़ती हैं। मुख्यतः क्या बढ़ता है, ध्यान दीजिए। हमें ध्यान से समझना चाहिए कि ऐतिहासिक काल के अंतर्गत क्या-क्या अध्ययन करना है। तो पॉइंट नंबर एक, हमें इस समय कॉन्सेप्ट पकड़ना, इतिहास के अंतर्गत एक तरफ हमें राजनीतिक इतिहास पढ़ना है, अर्थात राजा महाराजाओं के उत्थान और पतन की कहानी भी पढ़नी है, अर्थात जैसे मगध का सोलह महाजनपद, मगध का उत्कर्ष, और वहां से लगाए हर्षवर्धन और उसके बाद तक का प्राचीन काल में पढ़ना है, यानी राजनीतिक इतिहास पढ़ना है। साथ ही साथ हमें इस समय का क्या पढ़ना है, आर्थिक इतिहास भी पढ़ना है, श्रेणी संघ क्या है, श्रेणी संघ के महत्व क्या है, श्रेणी संघ का कार्य क्या है, छोटे छोटे सभी आर्थिक इंपॉर्टेंस। इस समय का हमें समाज पढ़ना है, ये सामाजिक जीवन क्या है। इस समय का हमें संस्कृति पढ़ना है कि सांस्कृतिक इनकी स्थिति क्या है, सांस्कृतिक पक्ष इसका इनका क्या है। हर समय का एक सांस्कृतिक पक्ष होता है और सांस्कृतिक पक्ष के अंतर्गत कला, साहित्य, धर्म इत्यादि इत्यादि चीजों को भी हमें पढ़ना है, यानी कि राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, ये सारे पक्ष पढ़ने हैं। अब वो सोलह महाजनपद से उसकी शुरुआत, उसके पहले जनपद, फिर सोलह महाजनपद, फिर मगध का उत्कर्ष और मौर्य काल, मौर्य काल के बाद मौर्योत्तर काल, गुप्त काल और गुप्तोत्तर काल। इसका हम आपको जब क्लास स्टार्ट करेंगे, जिस दिन से एक एक क्लास, उस दिन सारी चीजों का हम आपको विवरण देंगे, सिलेबस भी प्रोवाइड करेंगे। तो ध्यान दीजिएगा, एक तो ये हो गया प्राचीन काल में। इसी तरीके से हम मध्यकाल देखेंगे और ध्यान दीजिए, जब प्राचीन काल कहते हैं तो संपूर्ण भारत का प्राचीन काल, यानी उत्तर दक्षिण सबका प्राचीन काल और सबकी अपनी विशेषताएं हैं, उसको शामिल करेंगे। इसी तरह जब मध्यकालीन भारत की बात करते हैं तो ये अपने आप में एक विशिष्ट काल है, विशिष्ट क्षेत्र समय है, क्योंकि इस समय भारतीय शासन के साथ साथ तमाम विदेशी शासक भी भारत में आए और भारत में शासन किए। प्राचीन काल में भी तमाम विदेशी शासक आए और भारत में शासन किए, लेकिन दोनों के बीच अंतर था। क्या अंतर था? प्राचीन काल में जितने भी आक्रांता भारत आए, प्राचीन काल में जितने भी आक्रांता भारत आए, चाहे वो हखामनी हो, हखामनी जिसे ईरानी कहते हैं, चाहे वो यूनानी हो, इज इट राइट, ये मौर्यों के पहले आए, इन्हें मौर्यों ने भारत से दूर खदेड़ दिया। लेकिन इसके बाद जब हिंद यूनानी आए, शक आए, पार्थियन आए, कुषाण आए और आगे चल के हूण आए, ये सब के सब प्राचीन काल कालीन आक्रांता हैं। हिंद यूनानी, शक, पार्थियन, कुषाण और क्या नाम लिया, हूण, ये सब के सब आक्रांता हैं। भारत के अलग अलग क्षेत्रों पर शासन किया, लेकिन ये भारत में वैसे ही मिल गए जैसे पानी में नमक। कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, पानी में नमक की तरह मिल गए। अर्थात भारतीय संस्कृति, भारतीय समाज, भारतीय धर्म को अपना लिए। इस आधार पर ये विदेशी आक्रांता तो जरूर थे, लेकिन भारतीय हो गए और यहीं की संस्कृति, यहीं का धर्म, यहीं के सब कुछ अपना लिया। लेकिन मध्यकाल में ऐसा नहीं हुआ। मध्यकाल में भी विदेशी आक्रांता आए और विदेशी आक्रांताओं ने भारत पर शासन किया, लेकिन ये भारत में रहकर भारतीयता को तो अपनाया, लेकिन अपने धर्म को, अपनी संस्कृति को भी आगे बढ़ाया और उसको और विकसित किया, उसका प्रचार प्रसार किया। अर्थात एक ऐसा समय मध्यकाल का है जहां पर समान गमन, एक साथ कई संस्कृतियों का, धर्मों का गमन दिखाई देता है, शासन का, राज्य का गमन दिखाई देता है स्पष्ट तौर पर, जो यहां पर वैसा दिखाई नहीं देता या कम दिखाई देता है। कॉन्सेप्ट पकड़िएगा। तो हम मध्यकाल में क्या पढ़ना है भाई? तो मध्यकाल में मुख्यतः दो भागों में बांटकर पढ़ लेना चाहिए। एक आ, सल्तनत काल। तो पहले तो मध्यकाल को ही दो भागों में हम बांट के पढ़ेंगे। सल्तनत से भी पहले पूर्व मध्यकाल देखेंगे और फिर मध्यकाल या उत्तर मध्यकाल या मध्य, इसको देखेंगे। अब पूर्व मध्यकाल में हम क्या करते हैं भाई, भारत के ढेर सारे ऐसे क्षेत्रीय राज्य हुए, बड़े महत्वपूर्ण क्षेत्रीय राज्य, उनको देखेंगे। और मध्यकाल में मुख्यतः दो राजवंशों को हम या दो क्षेत्रों में हम शासन को बांटकर देखते हैं। एक सल्तनत काल के अंतर्गत, किसके अंतर्गत? सल्तनत के अंतर्गत, और दूसरा मुगल के अंतर्गत। सल्तनत और मुगल, इसको समझिए, इसको देखते हैं हम। यानी पूर्व मध्यकाल में बहुत से क्षेत्रीय राज्य हैं, उनको देखेंगे, और मध्यकाल के अंतर्गत हम सल्तनत को और मुगल को देखेंगे। और इस इस दौरान भी इस दौरान भी कई क्षेत्रीय राज्य हुए, उनका भी अध्ययन करेंगे। तो ये मध्यकाल का अध्ययन होगा। अब मध्यकाल में भी वहां की राजनीतिक स्थिति, वहाँ की आर्थिक स्थिति, वहाँ की सामाजिक स्थिति और वहाँ की सांस्कृतिक स्थिति को ज़रूर देखेंगे। इज इट राइट? इसी आधार पर अध्ययन होना चाहिए। और साथ ही साथ यहाँ पर जब हम बोलते हैं कि सांस्कृतिक स्थिति, सामाजिक स्थिति, तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भी बौद्धिक आंदोलन हुआ था। इसी प्रकार मध्यकाल में एक विशेष खंड आपको जानना चाहिए जिसमें आपको उस समय के भक्ति और सूफी संबंधित कुछ बातें आप बिना जाने नहीं रह सकते, क्योंकि वहाँ से भी क्वेश्चन आता है, जबकि कहीं स्पष्ट रूप से कुछ मेंशन नहीं किया गया है। इसको समझिए। अब मुद्दा है आधुनिक भारत, ये आधुनिक काल में तो हम आधुनिक युग में क्या पढ़ेंगे, तो ध्यान दीजिएगा। आधुनिक काल की शुरुआत भारतीय परिप्रेक्ष्य में 18वीं सदी से होता है, एटीन सेंचुरी से। कब से होता है? एटीन सेंचुरी। कौन से पकड़िए, एटीन सेंचुरी से भारत में आधुनिक काल की शुरुआत मानी जाती है। और खासकर 1707 में, कब? सेवन, सेवनटीन जीरो सेवन, सत्रह सौ सात ईस्वी में औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद। किसकी मृत्यु के बाद? औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद, मृत्यु के बाद, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। 1707 ईस्वी में औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद, बहुत ही इंपॉर्टेंट बता रहे हैं आपको, भारत में क्या माना जाता है? आधुनिक काल की शुरुआत मानी जाती है। Is it right? Eighteen century में। और यही वो समय था एटीन सेंचुरी जिसको किस कुछ इतिहासकार आधुनिक भारत और मध्यकालीन भारत के बीच संक्रमण का काल मानते हैं, क्योंकि अभी इस समय एटीन सेंचुरी में अनेक भारतीय ऐसे राज्य थे जो पूरी तरह से मध्यकालीन मान्यताओं के साथ शासन कर रहे थे। तो दूसरी तरफ विदेशी कंपनियों के आगमन, भारत में उनके द्वारा कई क्षेत्रों को विजित करना, अपनी नवीन शासन पद्धति की स्थापना आदि आदि के कारण कई आधुनिक मूल्य और मान्यताएँ भारत में आई। तो यहाँ से दुनिया की तमाम घटनाओं ने पूरी दुनिया को प्रभावित किया, जैसे अमेरिकी क्रांति, जैसे फ्रांसीसी क्रांति, बहुत सी चीजों ने सबको प्रभावित किया। और उसी आधुनिकता का संचार शिक्षा के क्षेत्र में, पत्रकारिता के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, शासन के क्षेत्र में, तमाम क्षेत्रों में भारत में भी आधुनिक मान्यता, आधुनिक मूल्य पश्चिमी मान्यता के माध्यम से देखने को मिलते हैं। इसलिए आधुनिक काल की शुरुआत भारत में एटीन सेंचुरी के साथ होती है। अब इस एटीन सेंचुरी में हमें क्या-क्या पढ़ना है आधुनिक काल में समझिए। हमें यह समझना है कि उस समय की राजनीतिक स्थिति कैसी थी, बंगाल की स्थिति, मैसूर की स्थिति, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। मराठों की स्थिति कैसी थी, हमें अवध के बारे में भी जानना है, हमें इस समय हैदराबाद के बारे में जानना है, इसके लेटर पंजाब की क्या स्थिति है यह भी हमें जानना है। यानी कहने का क्या तात्पर्य है, भारतीय राज्यों की स्थिति क्या है, वो किस मुकाम पर है, उनकी शख्सियत कैसी है, उनका शक्ति कितनी है, इसको समझना है। उस समय की शख्सियत कौन-कौन सी है, कुछ महत्वपूर्ण शख्सियतों के बारे में भी जानना है, जैसे टीपू सुल्तान, जैसे हैदर अली, जैसे पेशवा। पेशवाओं में कई महत्वपूर्ण पेशवा है, हम सबकी बात करेंगे। आ, केवल बाजीराव की ही बात नहीं करेंगे, तमाम महत्वपूर्ण पेशवा हैं, उनकी हम चर्चा करेंगे। जैसे इस समय भारतीय शक्तियों में ही राजा रणजीत सिंह, जो 18वीं सदी के अंतिम समय में जिनकी गतिविधियाँ शुरू होती हैं और 19वीं सदी में मुख्यतः वो एक बहुत बड़े शासक के रूप में उभर कर आते हैं, हमें उन्हें भी देखना है। तो आधुनिक काल में यूरोपीय कंपनियों का आगमन और भारतीय राज्यों तथा गतिरोध, व्यापार आदि आदि से जुड़े सारे मामलों को देखेंगे। और पढ़ने से पहले जब आपकी क्लासेस स्टार्ट होने, अब तो हो चुकी हैं, श्री गणेशाय यहाँ से हो गया, आपको हम सिलेबस प्रोवाइड करेंगे, सिलेबस बताएँगे भी पूरे सिलेबस पर, ताकि आप उसी अनुरूप अपने पढ़ाई को, पाठ्यक्रम को आगे बढ़ा सकें। दोस्तों, आगे हम क्या देख सकते हैं कि राष्ट्रीय आंदोलन अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है। राष्ट्रीय आंदोलन, इसे समझिए। राष्ट्रीय आंदोलन को हम कुछ महत्वपूर्ण भागों में बांट कर देख सकते हैं। एक क्या है राष्ट्रीय आंदोलन का भाग, सबसे महत्वपूर्ण भाग क्या है कि हम 1857, कौन सेट पकड़ेगा, 1857 आ, की घटना, मैं यहाँ घटना पहले बताना चाहता हूँ, घटना लिख रहा हूँ जानबूझ करके। 1857 की घटना से संबंधित बातों को हमें सबसे पहले राष्ट्रीय आंदोलन के अंतर्गत देखना चाहिए, क्योंकि साम्राज्यवादी इतिहासकार पहले अठारह के इस घटना को विद्रोह की संज्ञा देते थे। अठारह को कहते थे, क्या कहते थे? अठारह का विद्रोह, गदर। कुछ अलग-अलग साम्राज्यवादी लेखकों ने तो अलग-अलग नाम दे दिया, सिपाही विद्रोह, किसान विद्रोह, सभ्य संस्कृति के खिलाफ बर्बर संस्कृति का विद्रोह, ईसाई धर्म के विरुद्ध विद्रोह। यानी कि हमारे लोगों के जो एफर्ट थे, हमारे लोगों के अंदर जो संवेदना जग रही थी राष्ट्रवाद की, उसको कुचलने की खूब कोशिश साम्राज्यवादी इतिहासकारों द्वारा किया गया। और कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, 1857 की जो घटना थी इसको उन्होंने विद्रोह की संज्ञा दे दी और इसी को हमें पढ़ाया गया। ये दुर्भाग्य है, ये विडंबना है कि हम इतिहास में पढ़ते चले आए थे कि 1857 का क्या, तो अठारह सत्तावन की का विद्रोह, सबने ये बात कहा। लेकिन ध्यान दीजिएगा, उस समय भी विलियम डिजराइली जो विपक्ष के नेता थे ब्रिटेन ब्रिटिश संसद के, विलियम डिजराइली, और 50 साल बाद इस गदर के सावरकर, महान सावरकर, बीडी सावरकर, विनायक दामोदर सावरकर, उन्होंने इन इन घटनाओं को विद्रोह नहीं कहा, देश का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा उन्होंने। तो कॉन्सेप्ट पकड़िएगा दोस्त, इस मुद्दे पर बड़ा मंथन हुआ और अंतोगत्वा जब अठारह के इस महान घटना, क्रांतिकारी घटना का जब 150 साल हुआ, उस समय भारत में हमारी राष्ट्रीय सरकार, जो हमारी सरकार थी, वो उस समय यूपीए की सरकार थी। कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, यूपीए वन। और यूपीए वन की सरकार ने आधिकारिक तौर पर इस घटना को नाम दिया भारत का भारत का प्रथम, भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, स्वतंत्रता, क्या स्वतंत्रता संग्राम। अब ये कैसा, इसकी प्रकृति कैसी है, इस स्वतंत्रता संग्राम की प्रकृति कैसी है, तो इसकी प्रकृति के बारे में बताया गया कि इसकी प्रकृति, मैंने प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की प्रकृति क्रांतिकारी आंदोलन की थी। कैसी थी? तो क्रांतिकारी आंदोलन, क्रांतिकारी आंदोलन बहुत ही इंपॉर्टेंट। यह एक क्रांतिकारी क्या है, आंदोलन है, इसे आप समझ सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट कि क्रांतिकारी आंदोलन की प्रकृति, इसको क्या कहा गया, तो इसे अब हम क्या बोलते हैं, आज 1857 को क्या बोलते हैं, अठारह की क्रांतिकारी आंदोलन, अठारह का क्रांतिकारी आंदोलन, या क्या बोलते हैं, अठारह का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम। तो हमने इसके लिए भी हमारे राष्ट्रवादी इतिहासकारों ने लड़ाई की और उन्हें बताया कि इसे विद्रोह ना कहा जाए। ये विद्रोह कहना निसंदेह हमारे उन महान क्रांतिकारियों का अपमान है जिन्होंने अपने जीवन की बलि दे दी, इसलिए कि विदेशी हुकूमत से उन्हें मुक्ति मिल सके। इसलिए आज देखिए ये घटना क्या बन चुकी है, भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, और इसकी प्रकृति क्या बन गई, कैसी प्रकृति का है, तो इसकी प्रकृति आपके सामने मैंने लिखा, इसकी प्रकृति है क्रांतिकारी आंदोलन की प्रकृति। इज इट राइट? तो एक तो राष्ट्रीय आंदोलन में हमें इसको देखना है, और अब इसी से संबंधित इसके आगे और पीछे दो बातों को देखना है। क्या देखना है भी, इसके पहले हुआ जो नागरिक आंदोलन है, इसके पहले हुआ जो कृषक आंदोलन है, इसके पहले हुआ जो जनजातीय आंदोलन है, और ठीक यही चीज इसके बाद कि इसके बाद भी नागरिक आंदोलन हुए, इसके बाद भी जनजातीय आंदोलन हुए, इसके बाद भी कृषक आंदोलन हुए, उन्हें भी देखना है। इसी से जुड़ा हुआ, जुड़ी हुई घटनाएं पहले और बाद में भी होती हैं, जो लोगों का एक क्षोभ, ये जुड़ने का क्या तात्पर्य है? जुड़ने का तात्पर्य है कि लोग व्यथित थे ब्रिटिश शासन से, लोग, लोगों ने अपनी भावना का उजागर किया क्रांतिकारी आंदोलन के रूप में, तो उसको भी हम देखेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों, अब इसके बाद इस 1857 की लैंडमार्क घटना के बाद इतिहासकारों ने राष्ट्रीय आंदोलन को, कॉन्सेप्ट पकड़ेगा, राष्ट्रीय आंदोलन को तीन चरण में बांटा था। हमेशा इसी आधार पर हमें पढ़, हम पढ़े तीन चरणों में बांटकर। क्या क्या? नरमपंथी आंदोलन, नरमपंथी हमारा जो आंदोलन था उसको, फिर गरमपंथी जो बहुत इंपॉर्टेंट है और आज भी इसको इसी रूप में पढ़ाया जाता है कि इसे गरमपंथी कहा जाता है। और तीसरा आंदोलन का जो समय था उसे गांधीवादी आंदोलन कहते हैं। क्या बोलते हैं उसे? हम गांधीवादी आंदोलन कहते हैं। गांधी जी के युग का आंदोलन गांधीवादी आंदोलन। नरमपंथियों को साधारणतः कब से रखा जाता है? तो कांग्रेस की स्थापना 1885 से हम इसे देखते हैं और खासकर 1905 के बंगाल, समझते रहेगा, 1905 में बंगाल विभाजन के पूर्व तक की जो सारी घटनाएं हैं वो नरमपंथी आंदोलन के अंतर्गत रखा जाता है। और 1905 में, कॉन्सेप्ट पकड़ेगा, 1905 से 1919 गांधी जी के राष्ट्रीय आंदोलन को अपने हाथ में लेने के पहले तक का जो घटनाएं हैं इसे गरमपंथी आंदोलन के रूप में देखा जाता है। और 1919 से, कॉन्सेप्ट पड़ेगा, 1919 से उन्नीस सौ सैंतालीस यानी आजादी के समय तक की जो घटनाएं हैं उसे गांधीवादी युग के अंतर्गत रखा जाता है। और हम सभी इस पूरे के पूरे राष्ट्रीय आंदोलन को बहुत शिद्दत से पढ़ते हैं और इसकी तमाम धाराएं हैं। दोस्तों, वो धारा को समझना आपके लिए बहुत जरूरी है। जैसे एक नदी है, एक नदी बहती है, कोई भी नदी, तो नदी का तंत्र होता है। जैसे नदी का तंत्र होता है, आपने नदी तंत्र जरूर सुना होगा, पढ़ा होगा और आपको पढ़ना भी चाहिए, आपकी परीक्षाओं में आता है। तो आप जैसे कोई नदी है उसके तंत्र होते हैं, तमाम छोटी-छोटी सहायक नदियां, बड़े-बड़े नाले, बड़े-बड़े जल के स्रोत उनसे जुड़ते चले जाते हैं और फिर वो क्या होती है कि एक मुख्य नदी में मिल जाती है, एक मुख्य नदी में मिलती है, जिससे वो मुख्य नदी क्या होती है, चौड़ी हो जाती है। ये है नदी तंत्र, यही है नदी तंत्र। अब इसे नदी तंत्र को आप राष्ट्रीय आंदोलन में स्वतंत्रता संघर्ष के में, स्वतंत्रता संघर्ष में भाग लेने वाले धाराओं के बारे में सोचिए। इज इट राइट? ये नदी तंत्र को हम क्या कह सकते हैं, इसको इस तरह आप समझें, हम इस बड़ी नदी को राष्ट्रीय आंदोलन कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? ये है राष्ट्रीय आंदोलन। कितनी इंपॉर्टेंट बात है। इस बड़ी नदी को हम क्या नाम दे सकते हैं? राष्ट्रीय आंदोलन। क्लियर? और देखिए, जितनी छोटी सहायक नदियां हैं वो क्या है, राष्ट्रीय आंदोलन में अपनी भूमिका निभाने वाली विचारधाराएं हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हमने कहीं नरमपंथी लिख दिया, हमने क्या लिख दिया, इसे समझिए, हमने कहीं नरमपंथी विचारधारा या नरमपंथी आंदोलन लिख दिया, तो कहीं हमने गरमपंथी लिख दिया, गरमपंथी, तो कहीं हमने क्रांतिकारी लिख दिया। सब में अंतर बताएंगे आपको क्लास में। तो कहीं हमने क्रांतिकारी आंदोलन लिख दिया, समझते रहिएगा। कहीं वामपंथी हो गए, वामपंथी हो गए, तो कहीं भाई दक्षिणपंथी हो गए, दक्षिणपंथी, दक्षिणपंथी हो गए। तो कहीं क्या दिखाई दिया हमें कि भाई अपने आप में एक विशेष धारा कांग्रेस की धारा थी, जो मुख्य धारा के रूप में उस समय आगे बढ़ रही थी, कांग्रेस की धारा। इज इट राइट? राष्ट्रीय आंदोलन में कांग्रेस की धारा। तो इसी तरह से छोटे छोटे विचार, कहीं वामपंथी, कहीं दक्षिणपंथी, तो कहीं कांग्रेस की अपनी ही विचारधारा है, जिसको आगे हम गांधीवादी आंदोलन के रूप में देखें। क्या देखें? गांधीवादी आंदोलन के रूप में देखें विशेष तौर पर। और फाइनली इन सबने हमें क्या दिला दिया? इन सबने हमें 15 अगस्त दिखा दिया। ये 15 अगस्त क्या है भाई? तो 15 अगस्त हमारी लक्ष्य की प्राप्ति का दिन था, 15 अगस्त 1947, 1947। तो देखिए जिस तरह से नदियां एक तंत्र बनाकर समुद्र मिल जाती हैं ना, ये लक्ष्य है उनका, समुद्र मिल जाना। वैसे ही दोस्तों तमाम विचारधाराएं आगे बढ़ करके देश की आजादी के लिए संघर्ष किए और उस संघर्ष को उन्होंने अंतोगत्वा 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को क्या किया, पूर्णाहुति दे दी और वो हमारे स्वतंत्रता का दिन बन गया। इसलिए कहते हैं ट्रेंड एनालिसिस करिए। इतिहास केवल घटनाओं का क्रमबद्ध अध्ययन ही नहीं है, इतिहास घटनाओं का व्यवस्थित और क्रम, वह व्यवस्थित तथा वह क्रमबद्ध अध्ययन है जिसमें इतिहासकार का अपना क्या होता है, दृष्टिकोण भी होता है दोस्त। इसलिए यहां पर आपको बहुत क्लियर समझना होगा कि कुछ भी पढ़ने से पहले हमें यह जानना होगा कि क्या पढ़ना है और उस एट द सेम टाइम हमें यह भी जानना है क्या नहीं पढ़ना। आइए हम कुछ प्रश्नों के माध्यम से देखें जो हमें आ, विगत BEO की परीक्षा में, मुख्य परीक्षा में पूछा था। बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त, इसको समझ। जैसे सेक्शन ए, जब हम सेक्शन ए की बात करते हैं तो इसमें 10 क्वेश्चन आते हैं, हमेशा ध्यान दीजिएगा, सेक्शन ए से 10 क्वेश्चन आते हैं। ए से कितने क्वेश्चन आते हैं? 10 क्वेश्चन। और इन 10 क्वेश्चन में से दो क्वेश्चन हिस्ट्री से आता है। सोचिए इतने सब्जेक्ट, उसमें से 10 क्वेश्चन कहां से आते हैं? टोटल आते हैं। और अगर 10 गुणे 10 करें हम यहां पर, जो टोटल क्वेश्चन आते हैं एक एक नंबर के, तो 100 नंबर हो गए। अब इस 100 नंबर में अकेले 20 नंबर का इतिहास आता है। और मैं आपको बता दूं कि थोड़ा सा आप मैनेज करना सीखेंगे और हम जब क्लास में आपको ट्रेंड एनालिसिस करके लिखवाएंगे तब आप क्या पाएंगे कि 16 नंबर तक आप 20 में आसानी से पा सकते हैं मुख्य परीक्षा में। आप बताइए, इसकी तरीका है, लिखने का तरीका है, यही तो लिखना है। केवल आपको बताया ना कि हम लिख के आए हैं से मैटर नहीं करता, क्या लिखना था वो लिखे क्या, ये मैटर करता है। तो ध्यान देना दोस्त, इसी इसी से रिलेटेड क्या है, एक आपको हम बात बताते हैं कि पहला जो क्वेश्चन आया इसको समझिए संक्षेप में।
वैदिक युग में धार्मिक विचारों और अनुष्ठानों के विकास पर संक्षिप्त चर्चा कीजिए। अब जरा सोचिए, यहाँ दो चीज़ें हैं। धार्मिक विचारों, देखिएगा, यहाँ पर एक चीज़ नहीं पूछा है। पहले समझना होता है, कोई भी प्रश्न पढ़ने से पहले हमें समझना चाहिए। वैदिक युग में धार्मिक विचारों और अनुष्ठानों, ये दो चीज़ है। एक विचार हो गया आइडिया लेवल पर, यानी फिलॉसफी, और दूसरा क्या है? कर्मकांड, रिचुअल्स। जब आप अपने 10 नंबर के प्रश्न में इसको जगह नहीं देंगे, वो भी कम शब्दों में, तब तक नंबर कैसे मिलेगा? इसलिए आपको जगह देनी है। 125 शब्दों में इसको इतना बेहतरीन लिखना है कि दोनों पक्ष शामिल हो जाए। और ऐसे क्वेश्चन तो इस तरह से आपको लिखना चाहिए जिसमें आपको अधिकाधिक नंबर मिले। एग्ज़ाम्पल के तौर पर आप देखिए, मैंने जब कहा कि धार्मिक विचारों, तो उस वहाँ पर उस समय का रिलीजियस व्यू क्या है, तो देखिएगा ऋग्वेद क्या कहता है, एकम सद, देखिए एकम सद विप्रा बहुधा वदंती, विप्रा बहुधा वदंती, बहुधा वदंती, एकम सद विप्रा बहुधा वदंती। सत्य एक ही है, उसे अलग अलग नामों से क्या पुकारा जाता है, बोला जाता है। एकम सद विप्रा बहुधा वदंती, हम सत्य तो एक ही है ना, एकम सद विप्रा, विद्वान लोग क्या बोलते हैं, उसे अलग अलग नामों से बोलते हैं। इसका क्या अभिप्राय है? यानी एकेश्वरवाद। मूल अवधारणा किसमें आ गई? एकेश्वरवादी अवधारणा, एकेश्वरवाद का अवधारणा विकसित हो गया। लेकिन हम क्या जानते हैं धार्मिक विचारधारा के अंतर्गत? हम ये भी जानते हैं कि ऋग्वेद में तीन प्रकार के देवताओं का वर्णन है। अंतरिक्ष के देवता, आकाश के देवता, अंतरिक्ष, आकाश और पृथ्वी के देवता। आप सोचिए, तो एक तरह से यह बहु बहुदेववाद है। कॉन्सेप्ट पकड़िए, ये बहुदेववाद है, बहुदेववाद। तो इसका मतलब कि हमारे वैदिक धार्मिक विचारों में एकेश्वरवाद और बहुदेववाद दोनों मिलेगा, लेकिन मूल विचार किसका है? एकेश्वरवाद का है। एकम सद, सद एक एक ही है। विप्रजन उसे अलग अलग नामों से क्या करते हैं? संबोधित करते हैं, विद्वान जन। अब इसका जो भी छात्र, मैं सिर्फ़ ट्रेंड एनालिसिस कर रहा हूँ कि नंबर कैसे मिलते हैं, इसके सारे क्वेश्चंस की इस तरह के सैकड़ों नहीं कई सौ प्रश्नों को मैं आपको पीडीएफ भी दूँगा, लिखवाऊँगा भी और उसमें क्या लिखना है बताऊँगा भी। तो जो छात्र इन बातों को नहीं पकड़ेगा उसे नंबर कैसे मिलेगा?
साथ ही साथ हम ये भी जानते हैं कि वैदिक काल वैदिक काल में अनुष्ठान होते थे, तमाम अनुष्ठान होते थे, यज्ञ। अब आप सोचिए, लेकिन वैदिक काल के अनुष्ठानों के बारे में लिखेंगे तो हमें समझना चाहिए कि ऋग्वैदिक काल के अनुष्ठान और उत्तर वैदिक काल के अनुष्ठान में कैसे चेंजेस आए। पहले अनुष्ठान क्या थे? बहुत ही सरल थे, सहज थे, प्राकृतिक थे, शुरुआत में प्राकृतिक थे, लेकिन आगे चलकर क्या आ गया? इसमें रूढ़िता आ गई, इसमें रूढ़िवादिता आ गई। कॉन्सेप्ट पकड़ेगा, रूढ़िवादिता आ गई। वो कैसे आई? समय के साथ जब निजी संपत्ति की उत्पत्ति हुई, जब अधिशेष पर अधिकाधिक अधिग्रहण की आपाधापी मची, अधिशेष को कैसे अपने पास रख लिया जाए इसकी आपाधापी मची, तो रूढ़िता आ गई धर्म में भी, कर्मकांड में भी, अनुष्ठानों में भी। इसको समझना होगा आपको, तब आप लिख पाएंगे संक्षेप में। जितने वाक्य आप लिखते हैं उतने ही वाक्य से एग्जामिनर समझ जाता है कि आपकी समझ है या नहीं। आपको बहुत कुछ नहीं लिखना। देखिए, इस तरह से संक्षिप्त बातों को हम आपको लिखवाएंगे, उसमें बताएंगे, लेकिन जो छात्र ये नहीं समझेगा वो कैसे क्या करेगा, ये आपकी समस्या है। इसलिए समस्या को दूर करना हमारा काम है। तो देखिए, धार्मिक विचारों अनुष्ठानों का विकास ग्रेजुअली हुआ, लेकिन शुरुआत में वो क्या था? सरल, सहज और प्राकृतिक था। शुरुआत में हमारे धार्मिक विचार कहते थे, एकेश्वरवादी थे, लेकिन बाद में कैसे नजर आते हैं? उसमें एक तरफ रूढ़ता बढ़ गई और दूसरी तरफ क्या हो गया? बहुदेववाद बढ़ गया। इज इट राइट? तो यह जो उत्तर वैदिक काल में भी विचारधारा बदली समय के साथ, जब ऋग्वेद और अन्य वेद लिखे गए, ब्राह्मण ग्रंथ लिखे गए, आरण्यक लिखे गए और उपनिषद लिखे गए, और उपनिषदों में तो विशेष तौर पर ब्रह्म विचार और दर्शन ही भर गया। तो ये चीज जब आप समझेंगे, मैं आपको क्लास में समझाऊंगा, तो इस तरह के 10-20 क्वेश्चन हम इसी टॉपिक से आपको मुख्य परीक्षा कराएंगे, जो कितना भी चेंज कर ले आप लिख डालोगे। तो ध्यान देना दोस्तों, एक ये आपके सामने मैंने एग्जाम्पल रखा। दूसरा एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट, राष्ट्रीय आंदोलन में अभी देखिए मैंने चर्चा ही कर रहा था आपके सामने, राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में नरमपंथी और चरमपंथी, देखिए गरमपंथियों को चरमपंथी भी कहते हैं, समझते रहिए, के मुख्य के बीच मुख्य वैचारिक मतभेद को स्पष्ट करिए। बहुत सिंपल सी बात है। तमाम पढ़ने के बाद आपको इसको कैसे 125 शब्दों में व्यक्त करें, एक पेज में के एक पेज से भी कम में लिखना, मैक्सिमम एक पेज, बहुत क्लियर है। नरमपंथी किसे कहते हैं, गरमपंथी किसे कहते हैं, आपको बताना चाहिए। कुछ नरमपंथी और कुछ गरमपंथी नेताओं को लिखना चाहिए और फिर दोनों के बीच विचारधारा का तुलनात्मक अध्ययन कर देना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर आप बताएंगे कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की शुरुआत मुख्यतः शुरुआत, व्यवस्थित शुरुआत शब्द देना पड़ता है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की व्यवस्थित शुरुआत नरमपंथी आंदोलन के रूप में कांग्रेस की स्थापना के साथ हुई। देखिए लाइन लिखना है, दो लाइन में हुआ, साथ हुई। उन्होंने उन्होंने शासन से क्या कहा? शासन से उन्होंने संवैधानिक तरीके से, विधिक तरीके से अपने हक की प्राप्ति की कोशिश की। इज इट राइट? अपने हक की प्राप्ति की। उसके लिए क्या किया? पत्र लिखा, बड़े-बड़े अधिकारियों से, पदाधिकारियों से मिला, लंदन तक गए उनके पास। सदन में, अर्थात केंद्रीय असेंबली में, प्रांतीय असेंबलियों में समय-समय पर उन्होंने अपनी मांगों को उठाया, मुद्दों को उठाया। तो दूसरी तरफ गरमपंथी वे थे जो अपने हक को खुलकर कहने और उसे प्राप्त करने के हिमायती थे। वो नरमपंथियों की विचारधारा को अनुनय विनय मानते थे, भिक्षावृत्ति मानते थे। इनका मतलब था स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, उसे लेकर रहूँगा। कॉन्सेप्ट पकड़िए, ये तिलक जी का स्टेटमेंट। तो कॉन्सेप्ट, अब वैचारिक मतभेद तो यहीं से प्रकट हो गया। वैचारिक मतभेद, एक कहता है कि तुम्हारे तरीके से स्वतंत्रता नहीं मिल सकती, एक कहता है भाई तुम जो रास्ते पे चल रहे हो, नरम गरमपंथी कहते हैं नरमपंथियों को कि तुम्हारे तरीके से स्वतंत्रता नहीं मिल सकती। तो नरमपंथी गरमपंथियों को क्या बोलते क्लियरली कि जिस मार्ग पर तुम चले हो उस पर तुम्हारा दमन कर दिया शासन द्वारा, क्योंकि शासन बहुत शक्तिशाली है। इसलिए हमें ग्रेजुअली, धीरे-धीरे शासन में अपनी हिस्सेदारी मांगनी चाहिए। और इस बात के पूरी तरह विरोधी थे चरमपंथी। वो कहते थे हम हिस्सेदारी किससे मांगे, ये सब कुछ हमारा है, ये एक विदेशी हम पर शासन कर रहा है और हम अपने ही चीजों को कैसे मांगे जो हमारा है पहले से। कॉन्सेप्ट पकड़िए। तो इस तरह से इस पूरी विचारधारा में आप गरमपंथियों और नरमपंथियों के बीच एक टकराव पाएँगे आगे चलकर, और वो टकराव 1907 में कांग्रेस की विचार, कांग्रेस के विभाजन के साथ सबके सामने आ गई। उसके पहले ही टकराव था, लेकिन 1907 में कांग्रेस विभाजित हो गया इस कारण। तो ये सारी चीजों को आपको इसके अंतर्गत लिखना होता है। आगे दोस्तों इसे समझिए कि इसी के साथ आप सेक्शन बी देखेंगे तो सेक्शन बी में प्रत्येक के बारे में 50 शब्द लिखना है। समझिए कितना इंपॉर्टेंट है। और इसके जस्ट पहले आपने जो देखा था, यहां देखिए, जिसके जस्ट पहले जो हम देखे थे, आ, उसको ये देखिए आप, 125 शब्द लिखना था, केवल 125 वर्ड्स। जो बड़े वाले क्वेश्चन थे उसमें 125 शब्द लिखने थे, और जो छोटे वाले क्वेश्चन है वो और भी कम शब्दों में लिखना है। तो जो क्वेश्चन जितने ही कम शब्दों में लिखना होता है, चुनौती उतनी ही ज्यादा होती है। अब ये केवल 50 शब्दों में लिखना है, समझिए 50 शब्दों में, और आपके क्वेश्चन क्या है, और देखिए प्रत्येक 6 नंबर का क्वेश्चन है। 50 शब्द लिखा और 6 नंबर, कितनी बड़ी बात है। 50 शब्द का मतलब क्या होता है, ज्यादा से ज्यादा 5 से 7 लाइन। अगर आप 10 शब्द एक लाइन में लिखते हो तो सिर्फ 5 लाइन, और अगर आप 8 लिखते हो तो उसी हिसाब से लिख लीजिए। तो इस तरीके से बहुत ही कम शब्दों में आपको लिखना है। और इसके अंतर्गत क्वेश्चन क्या पूछता है, देखिए पहला क्वेश्चन, मनसबदारी प्रणाली, कॉन्सेप्ट पकड़ेगा, मनसबदारी प्रणाली। अब इसने अकबर की मनसबदारी प्रणाली पूछ ली है, 50 शब्द में क्या लिखेंगे भाई? अकबर शुरू कौन किया, कब किया, क्यों किया, ये क्या है, इतना में ही तो सोचिए इसके प्रकार इत, इतना भी आप लिख पाएंगे क्या? इसलिए सबको संक्षेप में लिखना है, बहुत ही संक्षिप्त। यह क्या है, एक मनसबदारी प्रणाली क्या है, एक प्रशासनिक वर्गीकरण है, प्रशासनिक ढांचा है, प्रशासनिक प्रणाली है, जिसके आधार पर पूरे मुगल सिस्टम काम करता था, पूरा मुगल प्रणाली इस पर काम करता, टिका हुआ था प्रशासनिक प्रणाली। अब इसमें दो तरह के मनसबदार हैं, आपको मालूम ही था कि इसमें सवार मनसबदार और जात मनसबदार का कॉन्सेप्ट है। तो जब क्लास में आपको पढ़ाऊंगा तो 50 शब्द में भी कैसे बांध कर इतनी बात लिख दी जाए कि मनसबदारी के बारे में आप पढ़ें तो कम से कम आपको 50 शब्दों में भी 5 से 10 फैक्ट कॉन्सेप्ट के साथ मिल जाए, इस तरह लिखना होगा, तब हम आगे इसको एनालिसिस करेंगे। अब आगे ध्यान दीजिए बेटा, इसी तरह दूसरा क्वेश्चन क्या है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1878। देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हमेशा जब जब अपना अब भारत में लॉर्ड रिपन शासन कर रहा था और भारतीय भाषाओं के समाचार पत्रों ने अंग्रेजी शासन की बखिया उधेड़ कर रखी थी, उनके नीतियों पर, उनको नीतियों को उजागर कर रही थी और ये बता रही थी कि ये कितने शोषणकारी हैं। और चूंकि प्रॉब्लम क्या थी, अंग्रेज भारतीय भाषाएं, स्थानीय भाषाएं, लैंग्वेज पढ़ नहीं पाते थे, तो उनको लगा कि इसको तो आम लोग पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं, और इस अगर ये पत्र पत्रिकाएं छपती रहीं तो आम लोगों के अंदर बगावत या अंग्रेजी शासन के विरुद्ध बगावत की चेतना आ जाएगी। इसलिए उन्होंने तुरंत क्या किया कि इसको वर्नाकुलर प्रेस एक्ट ला दिया और भारतीय भाषाओं पर, स्थानीय अंग्रेजी को छोड़कर जो भारतीय भाषाएं थी उन, उन, उनमें छपने वाले समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगाए गए, नाना प्रकार के प्रतिबंध लगाए गए, ताकि उनसे, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, उनके माध्यम से किसी भी तरह के आंदोलन का संचार न होने पाए। मुख्य मुद्दा ये था, रिपन के समय किया गया था और इसके बहुत से महत्वपूर्ण विषय हैं, मुद्दे हैं, उसकी चर्चा हम लोग आगे क्लास में भी करेंगे। कॉन्सेप्ट पकड़िएगा। तो आगे बेटा इसी तरीके से इससे सेक्शन सी है। सेक्शन सी के मैंने प्रत्येक के बारे में अधिकतम 25 शब्द लिखना है। कौन सेट पकड़िएगा, कितना लिखना है? 25 शब्द में उत्तर देना है प्रत्येक के बारे में। 25 शब्द में लिखना तो और भी कठिन है, लेकिन फिर भी इसमें तीन तीन लाइन चार चार लाइन लिखना पड़ेगा आपको। कॉन्सेप्ट पकड़िए। तो अब ये इसमें क्वेश्चंस कैसे आते हैं, हमेशा ध्यान दीजिएगा। इससे संबंधित जो क्वेश्चन है वो इस तरह आते हैं, जैसे कन्नौज का युद्ध। अब जैसे कन्नौज का युद्ध कब हुआ भैया? तो कन्नौज का युद्ध आपको मालूम है कि आ, ये 1540 में हुआ। किसके बीच हुआ? तो आपको मालूम है कि ये हुमायूं और समझते रहिए, ये हुमायूं और शेर शाह के बीच हुआ। किसके बीच? हुमायूं और शेर शाह के बीच हुआ। शेर शाह के बीच, बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हुमायूं और शेर शाह के बीच। इस युद्ध का क्या परिणाम निकला कि हुमायूं पूरी तरह से पराजित हो गया और उसे भारत छोड़कर भागना पड़ा। कॉन्सेप्ट पकड़िए। तो ये आपको जानना चाहिए 25 शब्द में आप कैसे लिखेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, तो हम हम लिखेंगे ना कि कन्नौज का युद्ध, कन्नौज का युद्ध 1540 में हुमायूं और शेरशाह के बीच लड़ा गया, निर्णायक युद्ध साबित हुआ, क्योंकि इस युद्ध के बाद हुमायूं को भारत छोड़ना पड़ा और दिल्ली की गद्दी शेरशाह सूरी को प्राप्त हो गया। सोचिए, आपको 25 शब्दों में यह बात लिखनी पड़ती है इस तरीके से। ऐसे ही आपको क्वेश्चन आएंगे, आगे ध्यान दीजिएगा, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। प्रयाग प्रशस्ति बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और मैं एक बात और बोल देना चाहता हूं, जैसे मान लीजिए प्रयाग प्रशस्ति है, इसको आप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की श्रेणी में रखिएगा। ऐसे क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। आज दो नंबर में पूछा है तो हो सकता है इस बार बीओ की BEO की परीक्षा में ये दस नंबर में पूछ ले, पांच ये छह नंबर में पूछ ले, ये कुछ भी हो सकता है। इसलिए इसको विस्तार से ही पढ़िए और संक्षेप में लिखने का प्रयास करिए। जैसे क्या है, प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त के बारे में सूचना देने वाले देने वाला यह अभिलेख है, आप सब जानते हैं। उसकी प्रशंसा में लिखा गया, प्रशस्ति का मतलब प्रशंसा। दरबारी, उसके दरबारी हरिसेन ने लिखा। किसने लिखा? हरिसेन ने। यानी समुद्रगुप्त की बात किया मैंने, हरिसेन की बात किया, सबको जोड़ करके कॉमा दे दे के लिखना पड़ेगा। यह क्या है? संस्कृत भाषा में है। किस भाषा में है? ब्राह्मी लिपि में, संस्कृत भाषा में। और क्या है इसकी सबसे बड़ी विशेषता? चंपू शैली। तो कैसे लिखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट, समझिए। प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त के दरबारी हरिसेन द्वारा संस्कृत भाषा ब्राह्मी लिपि चंपू शैली में लिखी गई, जिसमें समुद्रगुप्त की विजयों आदि का उल्लेख है। साथ ही अशोक, समुद्रगुप्त, बीरबल और जहांगीर का भी वर्णन है। आपको इतना लिखना पड़ेगा। अब इसके ज्यादा आपकी गुंजाइश नहीं है। जब हम इसको एक्सप्लेन करेंगे तब आपको बताएंगे बहुत सी चीजें इसमें इस, इससे जुड़ी हुई है। इससे ज्यादा आप क्या लिखेंगे 25 शब्द में, लेकिन लिखना इसी तरीके से पड़ेगा। आगे ध्यान दीजिए, अगर आप अगला क्वेश्चन देखते हैं तो मथुरा शैली। मथुरा शैली क्या है? तो ये भारत की प्राचीनतम, प्राचीन मूर्ति निर्माण कला है। भारत की प्राचीनतम मूर्ति निर्माण कला जो सर्वाधिक परिपक्व कुषाण काल में हुई, क्योंकि कुषाणों का एक राजधानी कहाँ थी? मथुरा भी थी। कुषाणों की एक राजधानी मथुरा थी, समझिएगा। कनिष्क के समय मथुरा भी कुषाणों की एक राजधानी थी और यही सबसे महत्वपूर्ण बात है कि कुषाण काल में सबसे ज़्यादा फली फूली। मथुरा लाल बलुआ पत्थर पर के मूर्तियाँ बनते थे, गौतम बुद्ध की मूर्तियाँ भी मिली, जैन धर्म संबंधित मूर्तियाँ भी यहाँ पर मिली आगे चलकर, और सनातन धर्म से भी संबंधित मूर्तियाँ मिली। तो देखिए इन सभी चीजों को संक्षेप में आपको लिखना है। आगे जरा ध्यान दीजिए, तो इसी से क्या जुड़ा है बेटा कि अगला क्वेश्चन लास्ट, चौरी चौरा कांड। आपको मालूम है कि चौरी चौरा क्या है? 1904 में, कहीं कहीं पांच भी लिखा रहता है, ये पांच आप नहीं लिखेंगे, ये इससे संबंधित बात है कि 1904 में कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, एक बहुत ही एक भारत की बहुत ही इंपॉर्टेंट घटना 1904 में हुई थी, इज इट राइट? जब भारत में असहयोग आंदोलन चल रहा था। अब मैं यहाँ पे यहाँ पे मैं सुधार करना चाहता हूँ, ये 1904 नहीं, मैं मुझसे ऐसे निकल गया, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, ये 1922 की घटना है, काफी इंपॉर्टेंट घटना है। 1922 की घटना जब भारत में असहयोग आंदोलन चल रहा था, इज इट राइट? असहयोग आंदोलन के दौरान चौरी चौरा में सत्याग्रहियों ने पुलिस की बर्बरता के विरुद्ध चौरी चौरा नामक थाने में आग लगा दी और जिसमें 22 पुलिसकर्मी जलकर मर गए। अब आप सोचिए, इस घटना के बाद गांधी जी ने तुरंत एक हफ्ते में, तुरंत समझिएगा, निर्णय लिया कि हम असहयोग आंदोलन वापस लेंगे। एक हफ्ते बाद वर्धा में कांग्रेस की मीटिंग हुई और औपचारिक रूप से असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया। इतनी महत्वपूर्ण घटना 4 अप्रैल 1922, इज इट राइट? ये इस घटना की तिथि है। ऐसे ही दोस्तों 25-25 शब्द में लिखना है, तो जब हम आपकी प्री और मेंस की क्लास लेंगे तो सभी चीजों की, इस तरह की सभी बातों का हम पर्याप्त डिस्कशन करेंगे और इतिहास से संबंधित आपकी सभी समस्याओं का हल कराएँगे। बहुत जल्दी हम लेकर आ रहे हैं आप सबके सामने BEO का एक शानदार बैच। आपकी सफलता सुनिश्चित हो। इसी के साथ नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने संस्थान टारगेट ऑन में। मैं डॉक्टर ज्योति सिंह आपका स्वागत करती हूँ उस बैच में जिस बैच के लिए आप बहुत दिन से इंतजार कर रहे थे, जिस परीक्षा का आपको इतना इंतजार था कि फिर से वो परीक्षा आए और हम उस परीक्षा के माध्यम से अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सके। अब उसी इंतजार को ध्यान में रखते हुए हमने आपके लिए ये जो बैच बनाया है, इसमें हमने बहुत ही बहुत ही संक्षिप्त, बहुत ही सटीक तरीके से जीएस का विवरण किया है। सारे पार्ट जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे यहाँ आपके सामने सारे टीचर हैं जिन लोगों ने इस पर अपना एक अलग ही तैयारी किया है। जीएस के प्री के लेवल को, मेंस के लेवल को ध्यान में रखते हुए सटीक रणनीति क्या है, इस पर गहन चर्चा हुई। कहाँ से कितने ढेर सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन सा इंपॉर्टेंट फैक्ट होता है, कौन सा इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है, कितने क्वेश्चन कैसे बनते हैं, कैसे कथन कारण के बनते हैं, कैसे ऑब्जेक्टिव्स अन्य क्वेश्चन बनते हैं, इन सबको ध्यान में रख के हमने ये बैच आरंभ किया है। सर ने आपसे सारी बातें बता रखी होगी, मुझे नहीं लगता कि उन बातों को मुझे रिपीट करना होगा, क्योंकि अगर सर बताते हैं, रवि सर की बात करूं, सर बताते हैं तो एक एक बात अक्षरशः याद हो जाता है। तो अब चूंकि आपके इसी जीएस के पोर्शन में मेरा सब्जेक्ट है आपके साथ इंडियन पॉलिटी, भारतीय संविधान, जो जीएस का एक महत्वपूर्ण पार्ट है, बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है, जहां से कई क्वेश्चन बनते हैं। तो मेरी कोशिश ये होगी कि आपके उस ढेर सारे क्वेश्चन में बहुत से ऐसे क्वेश्चन जो समझने में बड़ी मुश्किल करते हैं वो आसान बना सकूं और आपके सारे कोर्स को इजी तरीके से आपको दे सकूं। आइए इसमें सबसे पहले बस इतनी मैं चर्चा कर लूं, टॉपिक तो हम स्टार्ट करेंगे, बस इतनी चर्चा कर लूं कि जब हम भारतीय संविधान, जिसे आप कहते हैं इंडियन पॉलिटी, जीएस का एक अत्यंत महत्वपूर्ण पार्ट है, जब हम इसकी चर्चा करते हैं तो भाई भारत का संविधान बना, हम सब आरंभ किए, हमने जाना कि भैया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारे संविधान को लागू कर दिया गया। फिर हमने देखा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जब हमारे संविधान को लागू किया गया, उसके बाद 26 जनवरी 1950 को हम पूर्ण रूप से गणतंत्र होकर पूरे विश्व में जाने गए, पूरे विश्व में जाने गए। ऐसा नहीं कि हम 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को विश्व में नहीं जाने गए, हम तब भी जाने गए, लेकिन हमने पूर्ण रूप से रिपब्लिक होने का, गणतंत्र होने का दावा 26 जनवरी 1950 को ठोक दिया। हमने बताया कि भैया भारत ने अपना एक विधान बना दिया है, भारत ने अपनी एक अलग पहचान बना दी है। आज से भारत आंतरिक और बाह्य दोनों रूप से स्वतंत्र है, अर्थात भारत क्या है? भारत सावर्ण है। भारत क्या है? भारत संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है। हमने ये बात की। अगर कभी भारतीय संविधान इंडियन पॉलिटी आप जीएस पढ़ना आरंभ करते हैं तो आप ये देखते हैं कि सबसे पहले हमें क्या जानना है? जानना है संविधान क्या है। भैया कॉन्स्टिट्यूशन क्या है जो हम पढ़ रहे हैं? संविधान क्या है? संविधान क्यों बनाया गया? ऐसी क्या आवश्यकता थी कि बिना संविधान के कोई भी देश सुचारू रूप से कार्य नहीं कर पा रहा था, तो संविधान क्यों बनाया गया? आप जब इस प्रश्न को ढूंढते हैं संविधान क्या है, इसका उत्तर पाते हैं, तो आपके मन में जिज्ञासा उत्पन्न होती है कि अब ये भी तो जान लें कि क्यों बनाया गया। जब आप इसको ढूँढने जाते हैं तब आपको दिखता है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। कौन सा? कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, मतलब संवैधानिक काल का विकास, संवैधानिक काल का विकास। तब आपको समझ में आता है कि भैया मेरे यहाँ 1600 ईस्वी में एक ईस्ट इंडिया कंपनी आई और उसने आने के साथ ही अपने प्रभुत्व को, अपने संप्रभुता को हम पर स्थापित किया और हमने किस प्रकार अनेक क्रांतियाँ, अनेक आंदोलन करके, कई अधिनियम के माध्यम से, कई स्वतंत्रता के लिए कार्य करके, कभी अठारह सौ सत्तावन ले आ रहे हैं हम, हम कभी होम रूल लीग आंदोलन मांग रहे हैं, कभी हमारे स्वतंत्रता निर्माता के जो हमारे नायक रहे हैं, स्वतंत्रता निर्माता के नायक, हमारे संविधान निर्माण के नायक रहे हैं, उन्होंने कभी कहा स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूँगा। कुछ लोग कहते हैं कि सब कुछ सही है लेकिन मौलिक अधिकार चाहिए, संप्रभुता चाहिए, मुझे स्वरा-, स्वराज चाहिए लेकिन संपूर्ण स्वराज चाहिए। तो ऐसे जब हम ढेर सारी चीजों को ध्यान में देते हैं तो हम पाते हैं हमारा पहला ही सिलेबस का टॉपिक स्टार्ट होता है संवैधानिक काल का विकास। जब हम ये पढ़ते हैं तो हम पाते हैं कि भैया 1947 का अधिनियम पारित हुआ, 1947 का स्वतंत्रता अधिनियम पारित हुआ। और इस स्वतंत्रता अधिनियम ने क्या किया? इस स्वतंत्रता अधिनियम ने हमें स्वतंत्र कर दिया कि अब हम अपने देश का संविधान बनाएँ। क्यों? क्योंकि इसके पहले 1946 कैबिनेट मिशन पारित तो हो चुका था। इसी के आधार पे हमें 1947 का स्वतंत्रता अधिनियम मिल गया। जब हमें 1947 का स्वतंत्रता अधिनियम मिल गया, हमने क्या किया? हमने सोचा अब हम अपने संविधान का निर्माण करेंगे। अब हम अपने संविधान का निर्माण करेंगे। जब हम अपने संविधान का निर्माण करने गए तो हमें एक अलग जानकारी मिली कि भैया, विश्व के किसी भी देश में जब संविधान बनता है तो सबसे पहले एक मुख्य पटल, एक मुख्य मंच ज़रूर बनता है, जिसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कहते हैं, अर्थात जिसे हम संविधान सभा कहते हैं। अगर संविधान सभा नहीं बनता, अगर संविधान सभा नहीं बनता, तब संविधान का निर्माण नहीं माना जाता, अस्वीकार कर दिया जाता है। क्यों? क्योंकि संविधान सभा में जनता के मान्य प्रतिनिधि ही बैठ सकते हैं। जिसे जनता चाहेगी वही रिप्रेजेंटेटिव बनेगा, वही क्या होगा, मान्य प्रतिनिधि बनकर संविधान सभा में बनेगा। ये उस समय आरंभ हुई थी और आधुनिक में आपको पार्लियामेंट अर्थात संसद के रूप में दिखने को मिलेगी। तो लोगों ने कहा संविधान क्या है भैया? जनता की आकांक्षा है, जनता की इच्छा है। जनता चाहती थी कि हम शासित हों, लेकिन शासन कोई बाह्य सत्ता ना करे। हम थक गए बाह्य सत्ता के शासन से, हमें हमारी सत्ता चाहिए, हम अपनी सत्ता द्वारा शासित होंगे। पूछा गया कैसे? कहा खुद के द्वारा। ठीक है, हम नहीं जाएँगे, हम किसी को अपना हीरो बनाकर भेज देंगे कि भैया तुम मेरे नायक हो, जाओ हमारे लिए काम करो, हमारे अधिकारों की बात करो, हमारे न्याय की बात करो, हमारी स्वतंत्रता की बात करो, हमारी समानता की बात करो। तो वो जाएगा, बात करेगा। मान लीजिए हमें लगा वो हमारे लिए ठीक से काम नहीं कर रहा है, पाँच साल बाद हम हटा देंगे, हम हटा देंगे, हम कह देंगे हमें आप नहीं चाहिए, आप मेरे आदर्श हो ही नहीं सकते, आप मेरे हीरो हो ही नहीं सकते। तो संविधान सभा आ गई। क्यों आई? क्योंकि संविधान का निर्माण करने के लिए एक मुख्य पटल, अनिवार्य मंच आवश्यक होता है। ऐसे संविधान सभा ने जब कई समितियाँ बना दी, कई अनुच्छेद बना दिए, कई अनुसूचियाँ बना दी। तब सबको लगा कि ये तो बहुत बड़ा हो गया, भाग भी बने हैं, संशोधन भी हुआ है, कुछ नए भाग भी जोड़े गए हैं। तो सबको लगा कि भैया ये तो बड़ा ही बृहद हो गया, अब क्या किया जाए? तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियाँ, बाईस भाग लेकर जाए कहाँ, कैसे हम कार्य करें? मान लीजिए किसी को संविधान जानना है कि मेरा संविधान कैसा है, मुझे मेरे अधिकार कहाँ मिलेंगे, तो बेचारा या तो पूरा पहले पढ़े, पूरा पढ़ के वो समझे, तब वो ढूंढे। तो वो संविधान जो जनता के लिए था बड़ा ही सरल था, वो संविधान तो बड़ा ही जटिल हो गया, एक प्रकार से मकड़ जाल बन गया। तो क्या किया जाए? लोगों ने कहा भैया संविधान जानने का एक सरल रास्ता ढूंढो। कैसे? लोगों ने कहा जैसे आप देखते होंगे एक पुस्तक होती है, एक पुस्तक होती है, ये पता करना हो कि पुस्तक में लिखा क्या है, तो एक शब्द होता है आमुख, एक शब्द होता है आमुख। जब आप पुस्तक के उस पृष्ठ को खोलते हैं, आमुख पढ़ते हैं, तो आपको ये पता चल जाता है कि वास्तव में लेखक या इस पुस्तक का निर्माता आपसे कहना क्या चाहता है, आपसे कहना क्या चाहता है, अथवा इस पुस्तक को निर्मित करने के पीछे लेखक या निर्माता का उद्देश्य क्या है। इस पुस्तक को पढ़ने के बाद आपको प्राप्त क्या होता है, क्या आपको सकारात्मक प्राप्ति होती है? अगर होती है तो ये पुस्तक हमारे लिए महत्वपूर्ण है और आपको लगता है आपको उस एक पेज से, उस एक शब्द से, आमुख से ये पता चल जाता है अंदर किसकी व्याख्या की गई है, अंदर किसकी व्याख्या की गई है, अंदर पुस्तक के अंदर किसकी बात की गई है, ये पता चल जाता है। यही क्या होता है? यही है आपका प्रस्तावना। इसी को आप बोलते हैं उद्देशिका, इसी को आप बोलते हैं प्रियम्बल, और इसी को आप बोलते हैं आमुख। क्या बोलते हैं? आमुख। भारतीय संविधान की प्रस्तावना इतने नामों से जानी जाती है। प्रस्तावना, उद्देशिका, आमुख, प्रियम्बल। ये भारतीय संविधान का सार तत्व है, भारतीय संविधान का दर्पण है अथवा दर्शन है। ये वही है जो बताता है कि तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूची, 22 भाग पढ़कर जब आप मेरे पास आएँगे फिर से, तब आपको लगेगा कि एकमात्र एक पेज में पूरा संविधान लिखा था। अगर हम इस एक पेज को पढ़ लेते तो हम ये तो जान ही जाते कि संविधान हमसे कहना क्या चाहता है। हमारे संविधान निर्माता जो नायक हैं, जो हीरो हैं, वो हमसे कहना क्या चाहते हैं, वो हमारे लिए क्या देना चाहते हैं, उनको संविधान बनाने का क्या उद्देश्य था, क्या आवश्यकता थी, वो किस कारण से, वो किस कारण से संविधान में कौन सी शासन प्रणाली लेकर चलते हैं, वो भारत की जनता को क्या-क्या चीजें देना चाहते हैं, भारत की जनता के अधिकारों के लिए क्या बोलते हैं, समानता के लिए क्या बोलते हैं, स्वतंत्रता और न्याय के लिए क्या बोलते हैं, ये कौन बताता है? ये भारतीय संविधान की प्रस्तावना बताती है अथवा उद्देशिका बताती है, अथवा उद्देशिका बताती है। आज हम इसी प्रस्तावना अथवा उद्देशिका पर चर्चा करेंगे। मान के चलिए, चाहे आप किसी भी स्टेट का पीसीएस दे रहे हो, UPSC दे रहे हो, बीओ दे रहे हो, यूपीएसआई दे रहे हो, आरओ दे रहे हो, एआरओ दे रहे हो, कोई भी एग्जाम जो आपको सवाल याद आ रहा हो, प्रस्तावना से पाँच से छह सवाल में से जरूर रिपीट होते हैं। कभी ये पूछ लिया जाता है किस वाद द्वारा इसमें संशोधन किया जा सकता है, किस वाद से ये पता चलता है कि ये संविधान का भाग नहीं है, किंतु जब संविधान की भाषा अस्पष्ट होने लगेगी तब ये निर्वचन करने में सहायक है। किस संविधान संशोधन द्वारा कौन से शब्द जोड़े गए, ये भी सवाल बनता है। ऐसे उद्देशिका की आधारशिला क्या है? ऐसे उद्देशिका की नींव क्या है? यही सब होते ढेर सारे सवाल बनते हैं। इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट है, क्यों? क्योंकि भैया क्या कहलाता है? संविधान की आत्मा कहलाता है। क्या कहलाता है? संविधान की आत्मा कहलाता है। क्यों? क्योंकि जो आप पूरा पढ़कर जानेंगे, वो एकमात्र इसके आमुख शब्द जो है, एक पृष्ठ में आपको बता देते हैं कि वास्तव में अंदर किन तत्वों की, अंदर किन निर्वचन की बात की गई है, किन तत्वों की व्याख्या की गई। पढ़ते हैं हम लोग आज भारतीय संविधान की प्रस्तावना अथवा उद्देशिका अथवा आमुख अथवा प्रियम्बल। मेरी कोशिश होगी या मेरे सारे कोचिंग परिवार की कोशिश होती है कि जब हम पढ़ाएँ तो हम ये ना ध्यान में रखें कि बहुत से बच्चे आरंभ से इसके पहले से तैयारी कर रहे हैं। हम जब भी आपको पढ़ाते हैं, हम ये मान के पढ़ाते हैं कि बहुत से बच्चे हैं जो नए हैं और उनको कुछ नहीं पता है, तो हम ज़ीरो से चलते हैं और वही हमारी एक सबसे बड़ी विशेषता होती है। तो चलिए शुरू किया जाए। आपका प्रियम्बल, आपकी आमुख अथवा उद्देशिका अथवा प्रस्तावना। जब 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में, संविधान सभा की दो बैठक हो गई, 9 दिसंबर को हो गई, 11 दिसंबर को हो गई, इस पर भी चर्चा करेंगे, ये पूरा पढ़ेंगे, लेकिन आज आरंभ करेंगे हम लोग प्रस्तावना से। जब 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की तीसरी बैठक होती है तो जवाहरलाल नेहरू जी को लगता है कि ये इतना बड़ा संविधान है, इसका कुछ दर्शन हो, कुछ सार तत्व हो जो बताए कि वास्तव में प्रस्तावना हम लाए क्यों हैं। इतना बड़ा संविधान, इतना गहन संविधान, वो हमें जो देना चाहता है वो एकमात्र प्रस्तावना हमें बता देता है कि भैया तुम मुझे पढ़ लो, बाकी जो संविधान के अंदर पढ़ोगे वो मेरी ही व्याख्या होगी, वो केवल मेरी व्याख्या होगी। तो जवाहरलाल नेहरू जी ने एक उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया। कब प्रस्तुत किया ये भी सवाल पूछा जाता है कि भैया उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? आप बताते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा। फिर पूछा जाता है उद्देश्य प्रस्ताव किस तिथि को प्रस्तुत किया गया? क्वेश्चन बहुत बनते हैं, इसकी पहली लाइन ही क्वेश्चन हो जाता है। तो आप बताते हैं 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत किया गया।
इसे किसने स्वीकृति प्रदान की? ऐसे उद्देश्य प्रस्ताव को किसने स्वीकृति प्रदान की? तो आप कहते हैं ऐसे उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा ने 22 जनवरी 1947 को स्वीकृत प्रदान की और सभी ने सर्वसम्मति से अपने संविधान को अपने लोगों की आत्मा मान लिया। अपने संविधान को अपने लोगों की आत्मा मान लिया। सर्वसम्मति से संविधान सभा ने 22 जनवरी 1947 को ऐसा उद्देश्य प्रस्ताव जिसे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत किया गया, सर्वसम्मति से स्वीकार किया। यही उद्देश्य प्रस्ताव जो प्रस्तुत किया गया था 13 दिसंबर को, 22 जनवरी 1947 को जिसकी स्वीकृत हुई थी, यही उद्देश्य प्रस्ताव प्रमुख रूप से भारतीय संविधान की प्रस्तावना का आधारशिला बना। भारतीय संविधान की प्रस्तावना का आधारशिला बना। प्रस्तावना बल्कि भले ही इतनी महत्वपूर्ण आपको दिखती है, मगर इसका कोई वैधानिक महत्व नहीं है। बिल्कुल इस बात को बैठा लीजिएगा, सबसे घुमा फिरा के पूछा जाने वाला सवाल है। या तो कथन कारण में पूछ लिया जाएगा या ऑब्जेक्टिव व्याख्या में पूछ लिया जाएगा। पूछा ज़रूर जाएगा कि क्या भारतीय संविधान की प्रस्तावना वैधानिक महत्व रखती है? बिल्कुल नहीं रखती। क्यों? क्योंकि हम एक लाइन पढ़ते हैं, ये न्यायालय में अप्रवर्तनीय है, ये न्यायालय में अप्रवर्तनीय है, अर्थात न्यायालय में ये लागू नहीं है। अगर ये न्यायालय में अप्रवर्तनीय है तो ज़ाहिर सी बात है इसकी कोई वैधानिक महत्व नहीं है। ये लाइन याद रखिएगा, ये हमेशा कार्य करता है। आगे आप जब पढ़ेंगे तब हम इसको डिटेल में समझाएँगे कि ये अप्रवर्तनीय क्यों नहीं, ये अप्रवर्तनीय क्यों है अथवा प्रवर्तनीय क्यों नहीं है। अर्थात इसका मतलब होता है लागू नहीं है। आप इसके किसी भी शब्द को लेकर न्यायालय में नहीं जा सकते, ठीक। बल्कि अगर आपको लगे कि वैधानिक महत्वता नहीं है तो इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है? है क्योंकि आपके अधिकारों को सुरक्षित रखती है, आपकी समानता न्याय की बात करती है। आप इनको मत ले जाइए। भाग तीन में जो ये है, भाग चार में है, भाग चार क में है, उन सब के माध्यम से इन्हीं को उठा लीजिए। लेकिन ये है।
ये एक ऐसी अवधारणा है जो आत्मा कहलाती है। तो ठीक है, शरीर के अन्य पार्ट में इसका महत्व है, उसको ले जाइए, वो दिखती नहीं आत्मा का स्वरूप, लेकिन सबसे मजबूती प्रदान करती है, इसलिए इसका कोई वैधानिक महत्व नहीं है। बात करते हैं कि अगर प्रस्तावना बनाई गई वैधानिक महत्व नहीं है तो ऐसी प्रस्तावना अथवा उद्देशिका अथवा प्रियम्बल से लाभ क्या है? इसको बनाया गया तो इसका महत्व क्या है, क्यों बनाया गया? भाई प्रस्तावना एक तरफ आप बता रहे हैं कि संविधान की आत्मा है, सबसे प्रमुख लक्ष्य है जो दर्शाता है कि इतना वृहद संविधान अगर ना पढ़े तो संविधान की प्रस्तावना पढ़ ले, आप जान जाएँगे कि आपको क्या-क्या मिलेगा, आपके अधिकार कैसे सुरक्षित होंगे। तो ये कह रहा है कि जब इतना महत्वपूर्ण था फिर आपने रोक लगा दिया कि वैधानिक महत्वता नहीं है, तो इसको बनाने का महत्व, इसको बनाने की आवश्यकता क्यों थी, इसको बनाने से क्या लाभ था? तो भैया जब हम संविधान की प्रस्तावना को नहीं बनाते, अब समझिएगा, जब हम संविधान की प्रस्तावना को नहीं बनाते तो ये ढेर सारे सवाल अदृश्य हो जाते, ये ढेर सारे सवाल अदृश्य हो जाते हैं, पता ही नहीं चलता कि वास्तव में संविधान का स्रोत क्या है, ये हमें पता ही नहीं चलता। क्यों पता नहीं चलता? क्योंकि सब तो प्रस्तावना में निहित था। तो पूछा गया कि हम जानेंगे कैसे इस सवाल का जवाब कि संविधान का स्रोत क्या है? तो आप कहते हैं भारत की जनता है। भैया भारत की जनता है स्रोत। अब ये सवाल यहाँ अटक गया। दोनों सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। संविधान का स्रोत भारत की जनता है, तो प्रस्तावना का स्रोत क्या है? इसका भी तो मैम कोई स्रोत होगा, आपके मन में ये सवाल होगा। प्रस्तावना का स्रोत मैंने पहले ही पढ़ा दिया, उद्देश्य प्रस्ताव था। प्रस्तावना का स्रोत उद्देश्य प्रस्ताव था, संविधान का स्रोत भारत की जनता थी। अगर हम प्रस्तावना ना जानते तो ये प्रश्न हमारे लिए बड़ा ही विवादित, बड़ा ही जटिल सा लगता। अब क्या है, प्रस्तावना ने बता दिया भैया, प्रस्तावना ने आपसे कहा कि संविधान का स्रोत भारत की जनता है। आपने जब प्रस्तावना देखा तो आपने सबसे पहले पढ़ा हम भारत के लोग।
क्या क्या पढ़ा? हम भारत के लोग। तब आपको समझ में आ गया, तब आपको समझ में आ गया कि इसका मतलब भारत के लोगों ने ही अपने भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य बनाना चाहा और इसमें निवास करने वाले अपने नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय देना चाहा, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता देना चाहा। तो ये किसने चाहा? हम भारत के लोग, अर्थात भारत की जनता ने चाहा। तो जब कभी ये लगे कि प्रस्तावना का कोई वैधानिक महत्व नहीं है, तब ये क्यों आवश्यक है? तो इन तीन क्वेश्चन को ढूंढ लीजिएगा। क्यों बनाया गया, इसको बनाने से लाभ क्या है, इसको बनाने का क्या महत्व है। ये आपके पास जो विवादित और जटिल प्रश्न होगा उसका तत्काल आपको बड़ा ही प्यारा उत्तर मिल जाएगा। जनता के मान्य प्रतिनिधियों के लिए भी यह है कि संविधान का स्रोत क्या है। तो आप संविधान का निर्माण तब तक नहीं कर सकते जब तक आपने संविधान सभा ना बनाई हो। ये भी ये बता देता है आपका प्रस्तावना। आप संविधान सभा बनाइए, जनता द्वारा मान्य प्रतिनिधि को भेज दीजिए, वो अगर जनता के अनुसार, जनता की सहमति को देखते हुए, सर्वसम्मति को देखते हुए वो जो भी लेख, जो भी कानून, जो भी विधान बना देंगे वो मान्य हो जाएगा। कौन बताता है? आपकी प्रस्तावना बताती है। तो ये क्लियर हुआ पहला कि प्रस्तावना अथवा उद्देशिका अथवा प्रियम्बल अथवा आमुख को बनाने का लाभ या महत्व क्या है। तो भैया ये तीन क्वेश्चन जो जीवन भर विवादित रह जाते, हमें समझ में ना आते, जिसमें हम फंस के रह जाते, इसका उत्तर यहाँ है। दूसरा है संविधान का उद्देश्य क्या है, ये कौन बताएगा? अगर संविधान पढ़ लिया जाए, प्रस्तावना ना पढ़ा जाए, तो संविधान का उद्देश्य क्या है ये जानकारी हमें मिल ही नहीं सकती। संविधान का उद्देश्य क्या है? भैया संविधान ने कहा कि हम जनता की आकांक्षाओं को पूरा करना चाहते हैं। हम जनता की आकांक्षाओं को पूरा करना चाहते हैं। पूछा गया कि कैसे आपको पता चला कि जनता की आकांक्षा क्या है? प्रस्तावना ने कहा हमने बहुत दिन से देखा कि संविधान सभा में जब जनता अपने मान्य प्रतिनिधि भेज रही थी तो जनता बार-बार अपने प्रतिनिधि से कह रही थी कि महोदय हमारे अधिकारों की बात करें।
हमारे लिए न्याय की बात करें, हम बहुत ही पुराने परंपराओं से परेशान थे। हम अब तक प्राचीन काल से ही समानता नहीं पाए थे। हम अब तक प्राचीन काल से स्वतंत्रता नहीं पाए थे। हमारे साथ न्याय नहीं होता था। कभी हमें अस्पृश्य कहा जाता था, कभी हमें अछूत शब्द से इंगित किया जाता था, कभी हमारे अधिकारों को छीन लिया जाता था और हम कुछ नहीं कर पाते थे। इसलिए जनता की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए संविधान ने क्या किया? अपना लक्ष्य बनाया, अपना उद्देश्य बनाया और अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए सरकार का गठन कर दिया और सरकार से कहा कि आप अकेले कोई कार्य नहीं कर सकते, आपको तीन अंगों का सहारा लेना होगा, कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका। विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, इन तीनों का सहारा लेकर आपको अपने संविधान के उद्देश्यों को पूरा करना होगा। फिर सरकार से इसी संविधान ने कहा, मेरा उद्देश्य था जनता के सारे हितों की, सारे आकांक्षाओं की पूर्ति करना, उनके आकांक्षाओं, अधिकारों, न्याय सिद्धांत की रक्षा करना, इसलिए मैंने तुम्हें रखा है। तुम्हारे लिए मैंने तीन अंग बनाए हैं, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। अगर इन तीन अंग के माध्यम से तुम मनमाना करोगे, तब अंतिम में मैं तुम्हें संविधान में फिर से समाहित करके समाप्त कर दूँगा। क्यों? क्योंकि मेरे लिए तुम सरकार या तीन तुम्हारे अंग मायने नहीं रखते। मेरा एकमात्र लक्ष्य, मेरा एकमात्र उद्देश्य है जनता की इच्छाओं, आकांक्षाओं की पूर्ति करना। तो ये कैसे पता चलता? जब प्रस्तावना कहता है तथा अपने नागरिकों के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, स्वतंत्रता, समानता, व्यक्ति की गरिमा, बंधुता बढ़ाने के लिए हम कार्य करते हैं, तो आपको भी वही करना है, आपको भी वही करना है। एक उदारवादी लोकतांत्रिक सरकार बन के चलना है, ना कि तानाशाह सरकार बन के। जिस दिन मुझे लगा हम अपनी शक्तियों का प्रयोग करके आपके सारे शक्तियों को खत्म कर देंगे। बात समझ में आया? इसीलिए संविधान संरक्षक भी कहलाता है, संविधान संरक्षक भी कहलाता है। जब आपके अधिकारों का, जब आपकी स्वतंत्रता, समानता, न्याय, इन सब का किसी राज्य अथवा सरकार द्वारा हनन किया जाता है, छीना जाता है, तो आप सीधे संविधान में भागते हैं, भाग तीन अनुच्छेद बत्तीस उठा लेते हैं या अनुच्छेद 226 उठा लेते हैं, वो भी तो मौलिक अधिकार है आपका। आपको संरक्षण देने वाला अनुच्छेद भी एक मौलिक अधिकार है, ताकि उसे भी कोई छीन ना सके। तो ये किसे दिया? ये संविधान का उद्देश्य है, प्रस्तावना ने दिया। फिर तीसरा, संविधान के प्रवर्तन की तिथि का उल्लेख करता है, बताता है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस बीत चुका है।
अब भारत किसी का गुलाम नहीं, किसी का उपनिवेश नहीं। भारत है, है क्या? तो बताता है कि भैया भारत ने अपने संविधान सभा के द्वारा अपने संविधान का निर्माण कर लिया और आज 13 दिसंबर 1946 को सबने सर्वसम्मति से बैठकर ये बात किया, समितियाँ बनाई, अनुच्छेद बनाए, भाग बनाए, अनुसूचियाँ बनाई, सब बनाए। अब बनाकर अपने संविधान का निर्माण करके आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को मिति मार्ग शीर्ष शुक्ल संपत्ति, मिति मार्ग शीर्ष शुक्ल सम्मति संवत 2000 को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत अधिनियमित आत्मार्पित कर डाला। किया किसने बताया ये तिथि? ये प्रस्तावना बताती है कि हम भारत के लोग अपने भारत को सबसे आगे रखना चाहते हैं, सर्वोच्च में रखना चाहते हैं, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न चाहते हैं, समाजवादी चाहते हैं, पंथ निरपेक्ष चाहते हैं, ऐसा गणराज्य हो जहाँ लोकतंत्र जीवित हो, अपने प्रत्येक नागरिकों के सारे अधिकार चाहते हैं, बंधुता, समानता, न्याय ऐसा चाहते हैं कि लोगों में भाईचारा बनी रहे, कोई क्षेत्रवाद, भाषावाद राज्य को उदय करके पूरे भारत को खंडित ना कर सके। इन सब की प्रेरणा को दिल में रखते हुए आज हम लोग वचनबद्ध हुए हैं 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ये किसने बताया? ये आपको प्रस्तावना ने बताया। अब बताइए, भले ही प्रस्तावना का वैधानिक महत्व ये नहीं है कि आप इसे न्यायालय में नहीं ले जा सकते, यह न्यायालय में अप्रवर्तनीय, लेकिन प्रस्तावना हटा देने से पूरा का पूरा संविधान धराशायी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बहुत से सवाल अटक के रह जाएँगे, सारी जटिलता बनी रह जाएगी। जब कभी संविधान की भाषा समझ में नहीं आएगी, भाग के हमें प्रस्तावना की ओर आना होगा। इसलिए प्रस्तावना अत्यंत आवश्यक है, प्रस्तावना अत्यंत आवश्यक है। क्लियर हुआ? अब आगे बढ़े, देखिए प्रस्तावना की बात करें, ऐसे प्रस्तावना आप कहते हैं कि हम जानेंगे कहां कि प्रस्तावना हमें कैसे मिली, ये प्रस्तावना आई कहां से? क्या भारतीय विचारकों ने दिया? क्या भारतीय विचारकों ने दिया, अथवा इस प्रस्तावना को हम पहले से ही लेकर चले थे? तो सबने कहा प्रस्तावना तो भारत में अलग से हम नहीं जानते थे इस शब्द को, इस शब्द को हम अलग से नहीं जानते थे, लेकिन भारत के प्रत्येक संविधान निर्माताओं ने, भारत के प्रत्येक राजनीतिक विचारकों ने जब जब अपनी बात रखी, तब तब उन्होंने स्वराज की बात की, अधिकारों की बात की, जिसे हमने आगे मौलिक अधिकार कहा, स्वराज की बात की, जिसे हमने अपने संविधान के रूप में क्या कर दिया, हमने अपने संविधान के रूप में स्थापित कर दिया, व्याख्यायित कर दिया। तो हमारे संविधान निर्माता विभिन्न राजनीतिक विचारक आरंभ से ही जिन तत्वों, जिन शब्दों की बात करते रहे, चाहे वो अठारह सौ पंचानवे स्वराज विधेयक से बात किया हो, चाहे 1922 माननीय महात्मा गांधी जी ने कहा हो, चाहे 1924 पंडित मोतीलाल नेहरू ने कहा हो, चाहे 1928 में नेहरू रिपोर्ट के माध्यम से इस बात को रखा हो, रखा ज़रूर गया। ऐसा प्रस्तावना आरंभ से ही विचारों में रहा, लेकिन वास्तविक स्वरूप इसे मिला 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ऐसे प्रस्तावना को भारतीय संविधान में शामिल किया गया अथवा प्रस्तावना शब्द लिया गया। किसी भी प्रकार से क्वेश्चन बने, किसी भी प्रकार से क्वेश्चन बने, आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। यूएसए अथवा संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया। वहाँ पर यूएनओ के चार्टर एक्ट में लिखा है, हम यूएनओ के लोग, हम संयुक्त राष्ट्र संघ के लोग, अपने ही संयुक्त राष्ट्र संघ में वहीं से ये शब्द उठाया गया, हम भारत के लोग। ऐसे प्रस्तावना की भाषा ली गई ऑस्ट्रेलिया से, ऐसे प्रस्तावना की भाषा ली गई ऑस्ट्रेलिया से, ऐसे प्रस्तावना का आधारशिला है उद्देश्य प्रस्ताव, जिसे आप कह सकते हैं प्रस्तावना का स्रोत है। प्रस्तावना का स्रोत है उद्देश्य प्रस्ताव, अर्थात आपको दिखेगा तीन महत्वपूर्ण क्वेश्चन। प्रस्तावना शब्द लिया गया, आप कहेंगे यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका से, अभी इस पर चर्चा की। भाषा ली गई ऑस्ट्रेलिया से, आधारशिला अथवा प्रस्तावना का स्रोत क्या है, प्रस्तावना का आधारशिला अथवा प्रस्तावना का स्रोत क्या है, तो आप कहेंगे उद्देश्य प्रस्ताव है। सवाल वही अटका रहेगा, बार बार रिवीजन कर लीजिएगा। 13 दिसंबर 1946 पंडित जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा प्रस्तुत, 22 जनवरी 1947 संविधान सभा द्वारा सर्वसम्मति से स्वीकृत किया गया उद्देश्य प्रस्ताव। तो ये सारे क्वेश्चन जरूर याद रखेंगे। अब बात करें ऐसे प्रस्तावना पर, ऐसी प्रस्तावना बनाते समय भारत के लोग, संविधान निर्माता किन किन तत्वों का ध्यान दे रहे थे, क्या उनमें क्रांतियाँ भी शामिल थी, क्योंकि उनके भी तो कुछ शब्द आए हैं। तो भैया प्रस्तावना पर किन क्रांतियों का प्रभाव पड़ा है ये भी आपको याद रखना होगा। आयोग का कुछ पता नहीं कहाँ से क्वेश्चन बन जाए, इसलिए आप तैयार रहेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रस्तावना से इतने क्वेश्चन है, इतने क्वेश्चन कि कोई क्वेश्चन उठा के पूछ ले, दो से तीन क्वेश्चन आपको जरूर मिलेंगे, दो से तीन क्वेश्चन जरूर मिलेंगे। और अगर ओवरऑल प्रस्तावना के शब्दों की व्याख्या की बात करें, ओवरऑल प्रस्तावना के शब्दों व्याख्या की बात करें, तो इसमें मुझे लगता है दस से पंद्रह क्वेश्चन अपने आप में बन जाते हैं। चलिए देखिए, एक क्रांति थी फ्रांसीसी क्रांति, एक क्रांति हुई थी फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी में, 1789 में। आपको याद होगा 1789 में हुई थी, जिसमें फ्रांस की जनता ने स्वतंत्रता, बंधुत्व तथा गणतंत्र की मांग रखा था और ये क्रांति सफल भी हुई थी। ये क्रांति सफल भी हुई थी। आप स्वतंत्रता की जगह समानता शब्द लगा दें, समानता, बंधुत्व, गणतंत्र की बात, स्वतंत्रता समानता एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं, इसलिए मैंने लिखा। आप लिखिए, जब मेंस लिखिएगा तो इन सब शब्दों को समाहित करिएगा। ये भी बता दीजिएगा कि यही कारण है कि गणतंत्र प्रणाली हमने फ्रांस के संविधान से लिया है। भारतीय संविधान के स्रोत से भी बड़े सवाल पूछे जाते हैं। यही कारण है कि गणतंत्र प्रणाली हमने कहां से लिया है? फ्रांस से लिया है। फिर एक क्रांति हुई रसिया, रूस की क्रांति।
जिसे हम बोल्शेविक क्रांति कहते हैं। क्या कहते हैं? बोल्शेविक क्रांति। उस समय ये क्रांति बड़ी ही प्रभावित क्रांति थी, बड़ी ही प्रभावित क्रांति थी। आपको एक शब्द याद होगा, यहां समझिएगा, यहां आपको एक चीज समझना है। फ्रांसीसी क्रांति, स्वतंत्रता, बंधुत्व, गणतंत्र, इसकी मांग हुई थी। इसी से तो हमने लिया था कि हम भारत के लोग अपने भारत को संपूर्ण प्रभुत्व समान बनाना चाहते हैं, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न बनाना चाहते हैं, समाजवादी बनाना चाहते हैं। उसके बाद का शब्द आपको याद होगा, तथा उसके सभी नागरिकों को न्याय दिलाना चाहते हैं। पूछा गया कौन सा न्याय? सामाजिक, आर्थिक तथा राजनैतिक न्याय। ये तीन न्याय हम दिलाना चाहते हैं। पूछा जाता है प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय का उल्लेख है, तो सवाल है तीन प्रकार के न्याय का उल्लेख है। कहां से लिया गया? रूस की क्रांति से, जो बोल्शेविक क्रांति के नाम से प्रसिद्ध हुई थी। उस क्रांति से हमने सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय लिया। एक क्रांति थी 1789 में फ्रांसीसी क्रांति, जहां से हमने स्वतंत्रता अथवा समानता, बंधुत्व, गणतंत्र लिया और गणतंत्र शासन प्रणाली हमने फ्रांस से ही लिया। इसमें हमने क्या पाया? विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। ये सारी स्वतंत्रता इसी में निहित थी, ये सारी स्वतंत्रता इसी में निहित थी। तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना पे किसका प्रभाव दिखता है? भारतीय संविधान की प्रस्तावना पे फ्रांसीसी क्रांति, रशियन क्रांति का दिखता है। तो ये भी अपने आप में बड़ा ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है। प्रत्येक प्रत्येक देश की प्रस्तावना क्यों बनाई जाती है? प्रत्येक देश के संविधान को ध्यान में रखते हुए प्रत्येक देश अपने यहाँ जिस प्रस्तावना का निर्माण करता है, ऐसी प्रस्तावना में, ऐसी प्रस्तावना में संविधान के जो मौलिक आदर्श हैं, संविधान के जो मौलिक आदर्श हैं, संविधान के जो लक्ष्य हैं, संविधान के द्वारा जो प्रभाव दिखता है, संविधान के जो मौलिक आदर्श हैं, संविधान का जो लक्ष्य है और संविधान के द्वारा जो प्रभाव दिखता है अथवा संविधान जिस उद्देश्य से बनाया गया उसके बारे में जानकारी मिलती है। अर्थात प्रत्येक अधिनियम का अपना एक उद्देश्य होता है। प्रत्येक अधिनियम का अपना एक उद्देश्य होता है। ऐसा अधिनियम क्यों बनाया गया? ऐसे अधिनियम से प्रभाव क्या पड़ेगा? ऐसे अधिनियम द्वारा हम जनता को देंगे क्या? ऐसे अधिनियम का वास्तविक लक्ष्य क्या है? प्रत्येक अधिनियम जब बनाया जाता है, दहेज प्रथा अधिनियम निषेध करने के लिए आया, सती प्रथा विवाह, बाल विवाह निषेध अधिनियम, इस प्रकार के जितने अधिनियम आए प्रत्येक के पीछे क्या लक्ष्य था? सामाजिक कुरीतियों को समाप्त करना। उसी प्रकार जब भी कोई अधिनियम बनेगा तो उसकी अपनी एक उद्देश्य, आमुख अथवा प्रस्तावना होगी, तो वो बताती है कि किस कारण से, किस उद्देश्य से इसको बनाया गया है और इनमें किन किन आदर्श, किन किन तत्वों का समावेश किया गया है। यही कारण है कि प्रस्तावना संविधान का दर्शन कहलाता है। प्रस्तावना संविधान का सार तत्व कहलाता है। एक ऐसा दर्पण कहलाता है जो पूरे संविधान का चित्रण दर्शा देता है, बताता है कि सारे चीजों का सार मैं हूं, संक्षिप्त सार मैं हूं। इसके बाद आप जो देखेंगे वो पूरी की पूरी व्याख्या होगी, पूरी की पूरी कहानी होगी। बाकी मैं कम शब्दों में आपको आगाह कर देता हूं कि इसको पूरा कंप्लीट कर ले जाइए। अंदर केवल मैं ही हूं, दूसरे शब्दों में अंदर केवल मैं ही हूं, दूसरे शब्दों में हूं। क्यों? क्योंकि वहां व्याख्या ज्यादा है। समझ में आ गया क्या? अब देखिए आगे बढ़े। अब बात करते हैं कि ऐसी प्रस्तावना जिसकी भाषा ऑस्ट्रेलिया से ली गई है, जो अमेरिका से लिया गया है, ऐसी प्रस्तावना शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग अथवा ऐसी प्रस्तावना के बारे में सबसे पहले किस विचारक ने कहा? तो प्रस्तावना को सबसे पहले किसी ने बताया तो विचारक थे प्लेटो, यूनानी विचारक है, पाश्चात्य विचारक है। प्लेटो ने अपनी ग्रंथ द रिपब्लिक में प्लेटो ने अपनी ग्रंथ द रिपब्लिक में सबसे पहली बार प्रस्तावना शब्द के बारे में व्याख्या किया और बताया कि प्रत्येक देश के संविधान का अपना एक प्रस्तावना होना आवश्यक है और होना चाहिए, जिसे संपूर्ण देश के या कह दीजिए विश्व के समस्त देशों के संविधान ने समाहित कर लिया। क्यों? क्योंकि वास्तव में बड़े ही नैतिक और आदर्शवान चिंतक थे। इनकी हमेशा ही चिंतन राज्य और राज्य में न्याय के प्रति रही है। राज्य और राज्य में न्याय के प्रति रही है, इसलिए ये विधान और संविधान चाहते हैं कि बने, तो इसीलिए इन्होंने कहा कि प्रस्तावना ज़रूर होना चाहिए प्रत्येक देश के संविधान में। तो इसको सारे देश के लोगों ने माना, विश्व के सभी देश के लोगों ने माना। क्यों? क्योंकि प्रत्येक देश का जो संविधान है बड़ा ही बृहद है। हम लोग कहते हैं ना संयुक्त राज्य अमेरिका का अपना संविधान बहुत कम है, भले ही वो छह से सात आर्टिकल आपको लगे, ठीक, मतलब मैक्सिमम अगर मैं मान लूँ आठ दस आर्टिकल में वो कंप्लीट है, तो भी उसकी व्याख्या है, उसकी व्याख्या अनेक तरीके से। ऐसे ही नहीं हमने मौलिक अधिकार ले लिया, ऐसे ही नहीं हमने संविधान की सर्वोच्चता, न्यायपालिका की सक्रियता ले लिया, राष्ट्रपति के बारे में, राष्ट्रपति पर महाभियोग यूँ ही नहीं ले लिया। इसका मतलब वहाँ भले ही दिख रहा होगा कम, व्याख्या इतनी ज्यादा होगी। तो क्या किया जाए, संविधान को पढ़ने से बेटर पहले उसकी प्रस्तावना को मजबूती से पकड़ लिया जाए। यही कारण है कि जब कभी हम लोग संविधान पढ़ने चलते हैं तो सबसे पहले दरवाजे के रूप में, एक गार्जियन के रूप में खड़ा मिलता है प्रस्तावना कि बताइए आपको क्या जानना है, मैं बताता हूँ, मैं बता दूँगा, फिर आप अंदर जाइए। तो आप जब अंदर जाएँगे तो आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा, मैं आपको बता दूँगा कि आप अधिकार के लिए आए हैं, भाग तीन में चले जाइए। कौन से अधिकार के लिए आए हैं? स्वतंत्रता चाहिए, समानता चाहिए, विधि के समक्ष समानता चाहिए, अस्पृश्यता की बात लेकर आए हैं या कौन सा लेकर आए हैं आप बताइए, तो मैं भेजूँगा एग्जैक्ट, आप उस आर्टिकल में चले जाएँगे, आपको घूमना नहीं पड़ेगा। राज्य के बारे में बात करना है, अगर राज्य के बारे में बात करना है तो भाग चार में चले जाइए, बारह से छत्तीस में घूम आइए, इतना मत घूमिए, छत्तीस से इक्यावन, सॉरी, भाग चार चले जाइए, छत्तीस से इक्यावन घुमाइए, यहाँ बारह से पैंतीस घुमाइए। यानी मैं एग्जैक्ट आपको लक्ष्य बता रहा हूँ, एग्जैक्ट मैं आपको बता रहा हूँ जगह जहाँ आप जाएँगे। तो अब आप बताइए प्रस्तावना इजी करती है कि नहीं? बिल्कुल इजी करती है। इतने बड़े बृहद स्वरूप को वो दर्शन में, सार तत्व में छोटा करके बताती है। इसका मतलब प्रत्येक देश के संविधान की अपनी प्रस्तावना होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ऐसी प्रस्तावना संविधान का संक्षिप्त सार होता है।
सार तत्व होता है, संविधान का दर्शन होता है। यही कारण है कि चूँकि वो सब कुछ बता देता है, इसलिए संविधान की आत्मा कहलाता है। संविधान की आत्मा कहलाता है। प्रत्येक अधिनियम का, प्रत्येक अधिनियम का अपना एक लक्ष्य होता है, एक उद्देश्य होता है, जो वास्तव में ये दर्शाता है, जो वास्तव में ये दर्शाता है कि ऐसा अधिनियम किन उद्देश्य के द्वारा या किस उद्देश्य के लिए बनाई गई है। यही कथन है न्यायमूर्ति सुब्बा राव का। न्यायमूर्ति सुब्बा राव ने भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर अपना विचार जब दिया तो उन्होंने यही कहा कि प्रत्येक अधिनियम का अपना एक उद्देश्य होता है, अपना एक दर्शन होता है, अपना एक लक्ष्य होता है, जो बताता है कि वास्तव में मैं किस लिए बनाया गया हूं। तो प्रस्तावना भी क्या है, ऐसे अधिनियम का उद्देश्य है, इसलिए प्रस्तावना अत्यंत महत्वपूर्ण है। कौन बताया? न्यायमूर्ति सुब्बा राव। ये क्या है? प्रस्तावना पर अनेक विचारकों ने अपने अपने कथन दिए हैं। प्रस्तावना पर अनेक विचारकों ने अपने अपने कथन दिए हैं। अनेक विद्वानों ने अपनी अपनी भाषा में प्रस्तावना को परिभाषित करने का अपना विचार दिया है। बात करें के एम मुंशी की। के एम मुंशी, इन्होंने कहा कि प्रस्तावना संविधान की जन्म कुंडली है। प्रस्तावना संविधान की जन्म कुंडली है। आप याद करिए, नॉर्मल बोलचाल में हम लोग क्या करते हैं, कहते हैं यार उस व्यक्ति के व्यक्तित्व के बारे में पता करिए, उस व्यक्ति के व्यक्तित्व के बारे में पता करिए और बताइए कि वास्तव में वो व्यक्ति कैसा है। तो क्या होता है, लोग क्या कहते हैं, कोई बात नहीं, आप परेशान मत होइए, मैं उनकी जन्म कुंडली तुरंत पता करके आपको बताता हूं। ये क्या बताता है? ये उनके पूरे जीवन परिचय को बता देता है, ये पूरे उनके जीवन परिचय को बता देता है। इसीलिए के एम मुंशी ने कहा कि प्रस्तावना संविधान की जन्म कुंडली है, आपको संविधान को पूर्ण रूप से पढ़ने की भी आवश्यकता ना पड़े, आप सीधे प्रस्तावना पढ़िए, उनके बारे में जान जाइए कि उनको न्याय ये चाहिए था, उनको अधिकार ये चाहिए था, उनके लिए ये कार्य ऐसा था, सारा जान जाइए और एग्जैक्ट जगह पहुँच जाइए, उनका कार्य कर दीजिए। तो पूछा जाता है किसने प्रस्तावना को संविधान की जन्म कुंडली कहा है? के एम मुंशी ने कहा है। एक विचारक थे अर्नेस्ट बार्कर, कहते हैं कि अगर प्रस्तावना हटा दीजिए तो संविधान एक साहित्य मात्र है। प्रस्तावना हटा दीजिए तो संविधान एक साहित्य मात्र है। और प्रस्तावना लग जाने से वो विधिक साहित्य यानी उसकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है। कहते हैं ये कुछ नहीं है, ये वृद्धावस्था का प्रलेख है। क्या है? वृद्धावस्था का प्रलेख है। अर्थात आप क्या करें, आप अगर यंग हैं तो भी जब आप इसे पढ़ते हैं तो आपके अंदर मेच्योरिटी आ जाती है कि मुझे क्या करना, अगर मैं ऐसी स्वतंत्रता करूँगा तो दूसरे की स्वतंत्रता बाधित होगी, उनकी जब स्वतंत्रता बाधित होगी तो मेरे विरुद्ध एक्शन होगा। यानी ये वृद्धावस्था का प्रलेख है। प्रत्येक समय नवीन होती है, जितनी बार पढ़ेंगे उतनी बार आपको नई दिखेगी। कम उम्र में पढ़ेंगे ज्यादा जानकारी होगी और आप क्या कहलाएँगे, आप प्रौढ़ कहलाएँगे। इसका मतलब आप जानकार कहलाएँगे। और यही कारण है कि इन्होंने प्रस्तावना को वृद्धावस्था का प्रलेख कहा है कि जैसे जैसे पढ़ते जाएँगे इसमें आपको समय देते देते इसमें अनेक प्रकार की नवीनता आएगी। और ये एक ऐसा प्रलेख है जो वास्तव में आपको इस उम्र तक या कम उम्र में इस तक पहुंचाने का प्रयास करती। ठाकुर दास भार्गव ने कहा है कि प्रस्तावना संविधान की कुंजी। कुंजी बहुत पुराने समय में जो हम लोग इजी नोट्स और ये सब सीरीज आती है लेकर जाते हैं एग्जाम के समय, प्रतियोगिता दर्पण, घटना चक्र, ये सब आप लेते हैं, ये सारे बुक के कलेक्शन से निकाली गई चीजें होती हैं। सेम यही ठाकुर दास भार्गव कह रहे हैं कि जब आप तैयारी कर रहे हैं तो ये सब नोट्स, ये पत्रिका, इन सबसे पढ़ लीजिए, जल्दी होगा। क्यों? क्योंकि आपको ज्यादा पढ़ना पड़ेगा अगर लक्ष्मीकांत को उठाएँगे, अगर आप सुभाष कश्यप जी को पढ़ेंगे इतना पढ़ना होगा। तो वो कह रहे हैं कि आप इतने छोटे पत्रिका में मैंने सारे शब्दों को रख दिया है, आप जान लीजिए। ये था इजी शब्द में समझाना। लेकिन संविधान की कुंजी है, अर्थात की खुलते ही पता चल जाएगा, वो छोटे शब्द में पता चल जाएगा कि अंदर कितनी व्याख्या पड़ी है। इसी को आगे चलकर जवाहरलाल नेहरू ने भी कहा था कि संविधान की कुंजी नोट है, संविधान की कुंजी नोट है। तो अगर कभी आ जाए संविधान की कुंजी नोट है या संविधान की कुंजी है तो इन्हीं को ढूंढिएगा, क्योंकि उन्होंने कहा था कि मैं ठाकुर दास भार्गव की बात को दोहराता हूं, तो इसका मतलब इनका संबंध इसी से किससे है? ठाकुर दास भार्गव जी से है। तो प्रत्येक विचारकों ने अपने अपने विचार दिए, किस लिए? क्योंकि प्रस्तावना बहुत महत्वपूर्ण है। अब इसके बाद जब हम प्रस्तावना कहां से लिया गया, किस भाषा से प्रयोग किया गया, इसमें क्या-क्या समाहित है, इसका स्रोत क्या है, ये पढ़ा क्यों जाए, क्या न्यायालय में ये वैधानिक महत्व रखता है, अब इस पर चर्चा करेंगे। अर्थात प्रस्तावना जो हमें इतनी महत्वपूर्ण लगी, जिसके लिए लोगों ने अनेक बात की, क्या वास्तव में इतना महत्वपूर्ण है, क्या वास्तव में इतना महत्वपूर्ण है, इस पर चर्चा करें। यानी प्रस्तावना इतना तो कहा गया जिस प्रकार, जिस प्रकार शरीर वृहद स्वरूप लिए है। शरीर क्या है? बृहद स्वरूप है, सबको दिखता है। प्रस्तावना क्या है? प्रस्तावना उसका संक्षिप्त आत्मा है। मतलब अगर मैं प्रस्तावना शब्द अभी ना लाऊं, अगर मैं केवल अभी आपसे इतना ज़िक्र करूँ, शरीर बृहद स्वरूप है, शरीर बृहद स्वरूप है और आत्मा सूक्ष्म है, लेकिन जीवन का, शरीर का सार है, दर्शन है। उसी प्रकार कहा गया कि संविधान अगर शरीर है, संविधान अगर शरीर है तो प्रस्तावना उस शरीर की आत्मा है। संविधान अगर शरीर है, प्रस्तावना उस संविधान की अथवा शरीर की आत्मा है। संविधान अगर महल है तो प्रस्तावना उस महल की आधारशिला अथवा बुनियाद है। आप बताइए, आत्मा निकाल देंगे शरीर का अस्तित्व एक साहित्य के बराबर, ना के बराबर, एक साहित्य के बराबर। बुनियाद हटा दीजिए, आधारशिला हटा दीजिए, मैं जहाँ खड़ी हूँ ज़मीन की आधार हटा दीजिए, आप देखेंगे आप भी खड़े होंगे, धड़ाम से गिर जाएँगे। अर्थात अगर ये महल आपको दिख रहा है तो इसके कारण दिख रहा है, इसके कारण दिख रहा है। किसने कहा है? सुभाष कश्यप जी ने कहा है। संविधान अगर शरीर है तो प्रस्तावना क्या है? उस शरीर की आत्मा है। अब क्लियर हुआ? इसका मतलब वास्तव में प्रस्तावना भले ही वैधानिक महत्व नहीं रख रहा, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है। अब जब हम आएँगे नेक्स्ट लेक्चर में आपसे मिलेंगे, तब हम पढ़ेंगे प्रस्तावना क्या आरंभ से संविधान का भाग था। इस पर कई वाद है। बेरुबारी यूनियन, ए के गोपालन बनाम मद्रास राज, गोलकनाथ बनाम पंजाब राज, इस पर चर्चा करेंगे। फिर वास्तव में नवीन संविधान का भाग कब बना?
कब बना? और जब बना तब बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ़ थ्योरी का फार्मूला कहाँ से आया? आधारभूत ढांचे का सिद्धांत कहाँ से आया, इस पर भी चर्चा करेंगे। ये भी बहुत ज़रूरी है। फिर जब इनके सारे वाक्य को पढ़ लेंगे तब आरंभ होगा इसमें दी गई शब्दों की व्याख्या। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए इस चर्चा की बात करेंगे। यानी इसमें अभी बहुत से क्वेश्चन बने। ये केवल और केवल एक मात्र और मात्र कहा जाए इसके बुनियाद को हम पढ़ रहे थे, अभी ढेर सारे क्वेश्चन बाकी है। तो मिलेंगे अगली क्लास में। बस जीएस जब पढ़िएगा, जब इंडियन पॉलिटी को टच करिएगा या किसी भी जीएस को, उसके बैकग्राउंड को देखते हुए तब धीरे धीरे उसके सीरियल को, क्रम को ध्यान में रखते हुए पढ़ते चले जाएँगे, कोई चीज कठिन नहीं लगेगी। फिर इसके बाद इस पर प्रैक्टिस भी कर लिया जाएगा और चीजें सरल हो जाएँगी। तो ये जो बीओ का बैच जो आपने अपने लिए सोचा था, हम उसको बहुत ही सरल और सहज करके लाए हैं। तो उम्मीद यही है कि शायद आपके सफलता को ये निश्चित ही शायद से निश्चित की ओर ले जाए और आप सफल और अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सके। Thank you so much, thank you all.